हेलो जी, नमस्कार, गुड इवनिंग, स्वागत है बेटा जी आप सभी का डाउटनट लाइव पर। I hope आ गए होंगे आप सभी जी। आप सभी को सबसे पहले आज ईद की ढेरों शुभकामनाएं। और हम पढ़ रहे थे बेटा जी यहाँ पर क्या, पुष्पी पादपों की आकारिकी। आ गए हैं सभी? एक बार जरा जल्दी से मुझे बता दीजिए, फिर हम आगे चलते हैं जी। Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening. मैं बढ़िया हूं सर, आज छुट्टी है? नहीं बेटा, आज कोई छुट्टी नहीं है। हाँ जी ठीक है। Happy Eid to all of you. हाँ जी सर, मैं पूरे तीन महीने बाद आया हूं। अरे बाबू इतनी देर क्यों? हाँ जी चलिए जी, आप सभी को गुड इवनिंग है, राधे राधे है, है ना, नमस्कार है, वालेकुम अस्सलाम है। चलिए तो बेटा जी बात कर रहे हैं पुष्पीय पादपों की आकारिकी, जिसका लेक्चर नंबर है दूसरा। पहला जो लेक्चर था उसमें मैंने आपको क्या-क्या बताया था, एक बार वो मैं आपको दिखा देता हूं। देखिए पहले लेक्चर में हमने इस चैप्टर में पुष्प के, ये पुष्पी पादप के आकारिकी का मतलब बाह्य अध्ययन हमने देखा था, है ना, जिसमें बाहरी भाग जो था वो प्ररोह तंत्र था और नीचे वाला मूल तंत्र था। प्ररोह का निर्माण किससे होता है? बीज में जो भ्रूण होता है उसके प्रांकुर से होता है। और मूल तंत्र का निर्माण किससे हो रहा था? मूलांकुर से हो रहा था। अब मूलांकुर से अगर मूल निकलेगी, तो हमने यहां पर पढ़ना स्टार्ट किया था क्या, मूल, मूलांकुर से अगर मूल निकलेगी और लगातार निकलती जा रही है, जिससे शाखाएं निकलती जा रही है, उसको हमने बोला था मूसला मूल। और हमने बोला कि ये मूसला मूल किसमें मिल रही है? द्विबीजपत्री में। फिर हमने बोला ऐसी मूल जिसमें मूलांकुर से मूल तो निकली प्राथमिक मूल, लेकिन कुछ समय बाद खत्म हो गई और उसकी जगह तने के आधार से क्या निकल गई हैं? शाखाएं। उसको हमने बोला था झकड़ा मूल। और फिर हमने बात करी ऐसी मूल जो, जो मूलांकुर के अलावा किसी भी भाग से निकल जाएगी, उसको हमने बोला था अपस्थानिक मूल। ठीक है, ये हमने देखा था। फिर उसके बाद हमने मूल के रूपांतरण देख रहे थे कि कुछ सहारा देने के लिए, कुछ श्वसन करने के लिए, कुछ भोजन को इकट्ठा करने के लिए कार्य करती हैं, वो हमने कुछ मूल के रूपांतरण देख लिए थे। यहां तक हमने पढ़ा था। अब इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक आ रहा है, आ रहा है उसका नाम है मूल के क्षेत्र। अब भैया मूल में कौन-कौन से क्षेत्र मिलते हैं, तो यहां पर आप हाईलाइट कर सकते हैं। सबसे पहली चीज यहां पर आपने एक तो मूल गोप, इसको हाईलाइट करना है, क्या है मूल गोप। फिर उसके बाद मेरिस्टेमी यानी विभज्योतक क्षेत्र, इसको हाईलाइट करना है, ठीक है। फिर उसके बाद आपने हाईलाइट करना है बेटा जी आपका कौन सा दीर्घीकृत क्षेत्र, और आखिरी है आपका परिपक्वन क्षेत्र। यानी कुल मिलाकर चार क्षेत्र आपने याद रखने हैं इस मूल में। अब चार क्षेत्र कौन कौन से हैं, ध्यान से सुनना। सबसे नीचे वाला जो क्षेत्र जो है इसका नाम है मूल गोप। इस मूल गोप के जस्ट ऊपर थोड़ा सा, थोड़ा सा भाग है कौन सा, मेरिस्टमी, यहां पर थोड़ा सा भाग। फिर मेरिस्टमी के बाद ये पूरा भाग जो है ये वाला, इसको हमने बोला है दीर्घीकरण क्षेत्र। और फिर इसके बाद यही दीर्घीकरण क्षेत्र ऊपर की तरफ क्या कहला रहा है, परिपक्वन क्षेत्र। और इस परिपक्वन क्षेत्र से कुछ धागे से निकल रहे हैं जिनका नाम है मूल रोम। ठीक है, आइए एक बार बात करते हैं क्या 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 है ये, ध्यान से सुनिएगा। कृपया करके अभी बीच में डिस्टर्ब ना करें, सर रिजल्ट नहीं लाए, रिजल्ट नहीं लाए, रिजल्ट नहीं लाए, सर रिजल्ट नहीं लाए, भूल गए सर रिजल्ट नहीं लाए, लाए नहीं, लाए नहीं, लाए नहीं। कृपया करके अभी पढ़ाई पर फोकस करें, ठीक है। हाँ जी सर, पैराग्राफ में कुछ समझ नहीं आया तो समझाया कहाँ है आमिर, अभी समझाऊंगा ना। ये है आपका तना और ये है मान लेते हैं मूल। ध्यान से सुनना, ये है मूल। हमने इस मूल को बाहर निकाला और हम इस मूल के क्षेत्र देख रहे थे कि कौन-कौन से क्षेत्र इसमें मिल रहे हैं। सबसे नीचे वाला क्षेत्र ये वाला, ये वाला भाग जो है, सबसे नीचे वाला क्षेत्र जो होता है इसका नाम है मूल गोप। इसको अंग्रेजी में बोलते हैं रूट कैप, मूल गोप। क्या काम करता है अभी बताऊंगा, लेकिन उससे पहले हमने सिर्फ क्षेत्र देखा। सबसे नीचे की तरफ जो क्षेत्र है उसका नाम है मूल गोप, रूट कैप। ठीक है, अब इसके ऊपर की तरफ थोड़ा सा ऊपर चलते हैं। यहां पर ये जो क्षेत्र है, इस क्षेत्र को हमने नाम दिया है क्या, विभज्योतक क्षेत्र। विभज्योतक क्षेत्र, जिसको हम मेरिस्टमी क्षेत्र भी बोल देते हैं। यहां तक का भाग क्या कहला रहा है, विभज्योतक क्षेत्र या मेरिस्टमी क्षेत्र। फिर साहब और ऊपर चलते हैं यहां तक। ये वाला भाग जो था इसको हमने बोला है दीर्घीकरण क्षेत्र।
ठीक है, आप पूछेंगे सर अंग्रेजी में, वो भी बता देता हूं भैया। विभज्योतक क्षेत्र को हम बोलते हैं मेरिस्टेमेटिक एरिया, मेरिस्टेमेटिक एरिया, या इसको जोन बोल देते हैं, मेरिस्टेमेटिक जोन या मेरिस्टेमेटिक एरिया। ठीक है, दीर्घीकरण, दीर्घीकरण क्षेत्र को बोलते हैं एलोंगेशन, एलोंगेशन जोन या दीर्घीकरण क्षेत्र। ठीक है, अब इसके ऊपर वाला जो भाग जो है, ये वाला भाग जो होता है, इसको हम बोलते हैं परिपक्वन या परिपक्व क्षेत्र, जिसको हम अंग्रेजी में बोलते हैं मैच्योरेशन जोन। तो कुल मिलाकर हमारे ये चार क्षेत्र थे। अब इसमें पर्टिकुलरली जो परिपक्व क्षेत्र जो है, इस परिपक्व क्षेत्र से कुछ धागे से निकलते हुए दिखाई दे रहे हैं हमें। इन धागों को हमने बोला है मूल रोम। तो भैया पहले तो हमने यहां पर क्षेत्र देखे हैं कि कौन-कौन से क्षेत्र हैं। अब इन क्षेत्रों का कार्य देख लेते हैं, खत्म हो जाएगा हमारा सिंपल सा टॉपिक, फिर क्या समझ में नहीं आएगा, सिंपल सी चीज थी। आइए सबसे पहले हम बात करते हैं भैया यहां पर मूल गोप की। क्या है ये मूल गोप? <clears throat> समझना बेटा, इन चारों क्षेत्रों में सबसे इंपॉर्टेंट जो क्षेत्र था उसका नाम था विभज्योतक क्षेत्र। सबसे इंपॉर्टेंट है कौन? विभज्योतक क्षेत्र। ठीक है, क्यों इंपॉर्टेंट है ध्यान से सुनना। विभज्योतक का मतलब क्या होता है, मेरिस्टेमेटिक का मतलब क्या होता है? ऐसे ऊतक, ऐसी कोशिकाएं जो लगातार क्या करती हैं, विभाजन करती है। यानी इमेजिन करो ये जो क्षेत्र में जो कोशिकाएं हैं लगातार लगातार धड़ाई धम धड़ाई धम फटाई फट फटाई फट क्या कर रही है, विभाजन कर रही है। अब जरा सोचिए इस क्षेत्र की कोशिका जब विभाजन करेंगी, जैसे मान लो ये कोशिकाएं हैं, मान लेते हैं कौन से क्षेत्र की है, इस विभज्योतक क्षेत्र की ये कोशिकाएं हैं। क्या करी, विभाजन। कितनी दिख रही है बेटा जी यहां पर आपको 9 दिख रही है, 9 से कितनी बनी, 18। अब वो जो 18 जो होंगी, ध्यान से सुनना मेरे भाई, ध्यान से सुनिएगा नहीं तो ऊपर से चला जाएगा। ये 9 से कितनी हो जाएंगी, दुगनी होंगी ना भाई, 1 से 2 होती हैं तो 2 से 3 होती हैं, तो 9 से कितनी हो जाएंगी, 18। यानी 9 और बनाऊंगा, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ। अब ये जो नौ थी, इन्होंने विभाजन किया, विभाजन करके और नौ बनाई, तो जो नई नौ बनी है, नई बनी है, उनमें से ये जो नौ है ये ऊपर की तरफ आ रही है, यानी किसका निर्माण कर रही हैं? दीर्घीकृत क्षेत्र का। जरा सोचिए, इतनी सी बात समझ में आई क्या कि विभज्योतक क्षेत्र की जो कोशिकाएं हैं वो लगातार विभाजन करती हैं, नई नई कोशिकाएं बनाती हैं, और वो नई नई कोशिका ऊपर की ओर आती जाती, आती जाती, आती जा रही है, आती जा रही है, आती जा रही है। यानी ये विभज्योतक क्षेत्र उत्तरदायी था किसके निर्माण के लिए भैया? इस दीर्घीकृत क्षेत्र के निर्माण के लिए। क्या इतनी सी बात, सिंपल सी बात समझ में आ गई? इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं था? अब इमेजिन करो, सोचो, दिमाग लगाओ। ये विभज्योतक क्षेत्र की, ध्यान से सुनना, ये विभज्योतक क्षेत्र की कोशिकाएं लगातार विभाजन करी, क्या बनाया? दीर्घीकृत क्षेत्र। दीर्घीकृत क्षेत्र लंबा होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, लंबा होता जा रहा है, लंबा होता जा रहा है, लंबा होता जा रहा है। तो आपसे कोई पूछे मूल की लंबाई कौन निर्धारित करेगा, या मूल की लंबाई कौन से क्षेत्र के कारण होती है? दिमाग लगाओ, सोचो, मूल की जो लंबाई है वो कौन सा क्षेत्र निर्धारित कर रहा है? क्या विभज्योतक क्षेत्र निर्धारित कर रहा है या दीर्घीकृत क्षेत्र निर्धारित कर रहा है? सोचो कौन निर्धारित कर रहा है और किसके कारण हो रही है मूल की लंबाई, यह भी सोचो, दिमाग लगाओ। मूल गोप निर्धारित कर रहा है। अरे यार कसम से बांगड़ू हो तुम तो, कसम से। मूल गोप निर्धारित कर रहा है। मूल गोप बताया भी है मैंने तुम्हें, हैं? ये कौन सा है रे भाई मूल गोप? निर्धारित का मतलब, निर्धारित का मतलब, निर्धारण का मतलब कि, कि कोई भाग है, कोई भाग है यहां पर जिसकी लंबाई अगर बढ़ती जाएगी, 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 तो वो भाग लंबा होता जाएगा, लंबा होता जाएगा, लंबा होता जाएगा, लंबा होता जाएगा। तो जरा सोचिए किसकी वजह से लंबाई बढ़ रही थी? ये जो है क्या कार्य कर रहा है? ये बना रहा है, इसका निर्माण कर रहा है। अगर ये ना होता तो ये नहीं बनता, ये नहीं होता तो ये नहीं बनता। It means लंबाई कौन निर्धारित कर रहा है ये, लेकिन लंबाई बन किसके कारण रही है, लंबी हो किसके कारण रही है? इस क्षेत्र के कारण। आया समझ में? भाई एक मैं हूं, मैं खाना बना रहा हूं, मान लो मैंने आज क्या बनाया, आ, कड़ी चावल बनाया, सिंपल, क्या, या दाल रोटी बनाई, ठीक है। बनाने वाला कौन? मैं। लेकिन दाल अच्छी बनी है या नहीं बनी है यह भी तो कौन डिसाइड करने वाला हूं? मैं।
ये जो था ये डिसाइड करेगा कि कितना लंबा होना है, कितना लंबा होना है। लेकिन लंबा होएगा कौन? ये लंबा होएगा कि ये वाला क्षेत्र लंबा होएगा? ये तो क्षेत्र लंबा होता जाएगा, लेकिन इसको निर्धारित कौन करेगा? ये करेगा। जितना ज्यादा ये विभाजन करेगा, जितना ज्यादा ये विभाजन करेगा, जितना ज्यादा इस क्षेत्र की कोशिकाएं विभाजन करती जाएंगी, करती जाएंगी, करती जाएंगी, उतना ये क्षेत्र लंबा होता जाएगा, होता जाएगा, होता जाएगा। तो लंबाई किसके कारण हुई? इसके। लेकिन इसका निर्माण करने वाला कौन? विभज्योतक। अब आप मुझे बताएं, यहां तक की बात समझ में आई है या नहीं आई? लंबाई किसके कारण बढ़ रही है? कौन सा क्षेत्र है जो बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा तो लंबाई होएगी? साहब हम बोलेंगे ये क्षेत्र बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, ये बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, लंबाई बढ़ती जा रही है। लेकिन इसके लंबाई बढ़ने के लिए उत्तरदायी कौन था, रिस्पॉन्सिबल कौन था? ये था कौन? विभज्योतक क्षेत्र। डनाडन डन, इतनी सी बात। चलें आगे, कंफ्यूजन तो नहीं है पक्का? अब अभी खत्म नहीं हुआ, अभी खत्म नहीं हुआ, अब ध्यान से सुनना। अब आप मुझे बताएं, मैंने क्या बोला था, सबसे इंपॉर्टेंट ये है। आप मुझे बताएं, एक मूल नीचे की तरफ जा रही है, एक मूल नीचे की तरफ जा रही है, जा रही है, चलो जी भैया, एक मूल नीचे की तरफ जा रही है, किसमें जा रही है? मिट्टी में जा रही है। अब आप मुझे बताएं, इस मूल का जो सिरा है, टिप जो है, क्या वो मिट्टी के साथ नीचे घर्षण करते हुए नीचे जा रहा है या नहीं जा रहा है? फ्रिक्शन करते हुए नीचे की तरफ जा रहा है या नहीं जा रहा है? सोचो, दिमाग लगाओ, क्या ये मूल जब नीचे जा रही है तो नीचे मिट्टी है या नहीं है? है ना? और जब मिट्टी है तो इस मूल का जो सिरा है वो घर्षण करेगा, फ्रिक्शन होएगा। तो जरा सोचिए, कहीं ना कहीं मिट्टी इस मूल की इस सिरे को नुकसान पहुंचा सकती है, पहुंचा सकती है। और अगर नुकसान पहुंच गया इस क्षेत्र को, अरे बाबा अगर इस क्षेत्र को नुकसान पहुंच गया तो बाबू ये वाला क्षेत्र नहीं बन पाएगा, लंबाई नहीं बढ़ पाएगी। तो आपके हिसाब से क्या करना चाहिए? क्या मुझे इस क्षेत्र को प्रोटेक्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? इस क्षेत्र को सुरक्षित करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा? सुरक्षित करना पड़ेगा ना। इसकी टिप को, इस मूल की, इस सिरे के इस भाग को सुरक्षित करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा? कैसे किया? इस क्षेत्र के आगे एक ऐसी संरचना का निर्माण किया जो प्रोटेक्ट करेगी, जो सुरक्षित रखेगी, जो घर्षण को कम करेगी। अब सिंपल सी बात है, जरा दिमाग लगाएं, सिंपल सी बात है। ये मेरा हाथ, ठीक है, ये मेरा हाथ मैं मिट्टी में डाल रहा हूं, तो हो सकता है मिट्टी मेरे अंदर घुस जाए, नाखूनों के अंदर, हो सकता है वो मिट्टी गर्म हो, हो सकता है मिट्टी ठंडी हो, जैसा भी है, कुल मिलाकर मिट्टी मेरे को नुकसान पहुंचा सकती है। तो मैंने दस्ताने पहन लिए, ग्लव्स पहन लिए, है ना। उसी प्रकार इस मूल के सिरे पर एक दस्ताना लग रहा है, एक कवर लग रहा है, एक आवरण रख-, लग रहा है, जो इस मूल के बिल्कुल सिरे पर पाया जा रहा है, जो इसके सिरे को क्या करेगा, सुरक्षित रखेगा। खत्म। तो मूल गोप का कार्य क्या था, जरा सोच समझकर मुझे बताएं। जो कोमल कोशिकाएं हैं यहां पर, जो विभज्योतक क्षेत्र की कोशिकाएं हैं, क्या उनको एक तरीके से प्रोटेक्ट कर रहा है या नहीं कर रहा? हां जी, प्रोटेक्ट कर रहा है। विभज्योतक का काम क्या था भैया? ये लगातार विभाजन कर रहा है और दीर्घीकरण क्षेत्र का निर्माण कर रहा है। दीर्घीकरण क्षेत्र बढ़ता जाएगा तो मूल की लंबाई बढ़ती जाएगी। खत्म। अब आखिरी, अब देखिए, ये दीर्घीकृत कोशिका, दीर्घीकृत क्षेत्र जो है, ये दीर्घीकृत क्षेत्र था, ठीक है, इसमें कोशिकाएं थी। चलो जी, आती जा रही हैं, आती जा रही हैं, आती जा रही हैं। कुछ सोचिए, आती जा रही, कहां से आएंगी साहब? यहां से आएंगी। यहां पर विभाजन हुआ और ऊपर आई, विभाजन हुआ और ऊपर आई, विभाजन हुआ और आती जा रही, और आती जा रही। तो यहां वाली कोशिका कहां जाएंगी? ऊपर की तरफ आएंगी। जब ये इस क्षेत्र में आ जाएंगी, ये वाली कोशिकाएं, जो दीर्घीकरण क्षेत्र की कोशिकाएं जब ये इधर आती जाती हैं तो ये मैच्योर हो जाती है। अब आप बोलेंगे मैच्योर कैसे हो जाएंगी, परिपक्व कैसे हो जाएंगी? भैया इन कोशिकाओं से यहां पर जो कोशिकाएं होंगी वो कोशिकाएं बाहर की तरफ कुछ तंतुओं का निर्माण करेंगी और उन तंतुओं का निर्माण कर कर किसका फॉर्मेशन हो जाएगा? मूल रोम का। फिर से बोलूं, फिर से सुनना, क्या बोला? विभज्योतक क्षेत्र से जो कोशिकाएं लगातार विभाजन कर रही हैं, विभाजन कर रही हैं, विभाजन कर रही हैं, ऊपर की तरफ दीर्घीकृत क्षेत्र में जाती जा रही है नई नई कोशिकाएं। अब जब यहां पर नई नई जाएंगी तो इस दीर्घीकृत क्षेत्र में जो पुरानी है वो और ऊपर जाएंगी। चलो जी, ऊपर चली गई। अब जब ये ऊपर जाएंगी तो इनमें कुछ परिवर्तन आएगा, ये मैच्योर होंगी। कैसे मैच्योर होंगी? इनके अंदर कुछ चेंज आएगा। क्या चेंज आएगा? इनसे कुछ तंतु रूपी संरचनाएं निकलेंगी जिनको हमने बोला है मूल रोम। तो ऐसी, ऐसा क्षेत्र जहां की कोशिका बाहर की तरफ क्या निकाल रही है? मूल रोम। और साहब ये मूल रोम क्या करते हैं? पानी को, जल को क्या करते हैं? अवशोषित करते हैं। उनका कार्य होता है किसका? मूल रोम का। तो अब आप मुझे बताएं, मूल रोम किस पे मिल रहे हैं? परिपक्वन क्षेत्र पे। इसको और दूसरे तरीके से भी समझते हैं, ध्यान से सुनना। जैसे मैं एक नर हूं, ठीक है, जब मैं छोटा बच्चा था तो क्या मेरे शरीर के अंदर, जब मैं चार से पांच छह साल का था, क्या मेरे शरीर के अंदर शुक्राणु का निर्माण होता था? सोचो, क्या मेरे अंदर शुक्राणु का निर्माण होता था? नहीं, नहीं। सोचिए, क्या मेरे अंदर शुक्राणु का निर्माण होएगा? नहीं। लेकिन जब मैं चौदह से पंद्रह वर्ष का हो जाऊंगा या बारह से चौदह वर्ष का हो जाऊंगा तो मेरे अंदर मैच्योरिटी आएगी। कैसे मैच्योरिटी आएगी? कि मेरे अंदर हार्मोनल चेंजेस होंगे, हार्मोनल परिवर्तन होंगे, मेरे अंदर किसी चीज का निर्माण होएगा। किसका निर्माण हुआ? शुक्राणु का। मैंने बोला अब मैं परिपक्व हो गया हूं, अब मैं बच्चा पैदा करने लायक हो गया हूं।
यानी परिपक्वन का मतलब क्या था? किसी चीज का निर्माण करना। हमने बोला यहां पर विभज्योतक क्षेत्र की कोशिकाएं केवल विभाजन करती हैं, दीर्घीकृत क्षेत्र की, क्षेत्र की कोशिकाएं विभाजन नहीं करती हैं, परिपक्वन क्षेत्र की कोशिकाएं विभाजन नहीं करती हैं, केवल विभाजन कौन करती है? ये विभज्योतक। भैया ये विभज्योतक पुचुक कोशिका ऊपर, पुचुक और कोशिका ऊपर, पुचुक और कोशिका, कोशिका आती जा रही है, आती जा रही है, आती जा रही है, लंबाई बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। कुछ कोशिकाएं जो परिपक्वन क्षेत्र में पहुंच गई हैं तो परिपक्व होकर किसका निर्माण कर रही हैं? मूल रोम का निर्माण कर रही हैं, इसलिए बोल दिया इसको परिपक्वन क्षेत्र। ये लंबाई बढ़ाता जा रहा है। उत्तरदायी कौन था? विभज्योतक क्षेत्र था, जिसकी प्रोटेक्शन कौन कर रहा था? मूल गोप था। बाबू इससे ज्यादा सिंपल तरीके से और कोई चीज तरीका नहीं है समझाने का। I hope ये पूरी चीज समझ में आ गई होगी। बताएं क्या ये डनाडन डन क्लियर है? समझ में आ गया? बस यही चीज बाबू यहां पर बता रखी है और कुछ भी नहीं था, सिर्फ यही चीज यहां पर बता रखी है। ठीक है, चल अब बेटा जी जो पढ़ाया है <clears throat> समय हो गया है किस चीज का? आपके क्विज का। तो पहले तो मुझे बताएं, are you guys, तो क्या मूल रोम कोशिका नहीं बना रहा है? बुधू मूल रोम कोशिका ही बना रहा है। चलो क्विज से पहले एक और चीज बता देता हूं। देख मेरे भाई, ये मान ले मूल है, ठीक। एक बार वापस से एक और चीज बता देता हूं। एक बच्चे ने पूछा सर मूल रोम कोशिका नहीं बना रहा है, ध्यान से देखना, ये मूल है, ये मूल है, बस ये मूल है। बेटा जरा जल्दी से मुझे बता, इसको जब मैं काटूंगा, एक काम करता हूं वो वाली मूल रोम, एक बार वो वाली मूल दिखाता हूं, एक बार वो दिखाओ, एक बार वो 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 हम्म हम्म देखो बेटा, ये मान लो ये मूल है, बस ये मेरी मूल है, ठीक है। अब इस मूल को ध्यान से देखना बच्चों, ध्यान से सुनना, ध्यान से देखना। ये मूल थी और अच्छे तरीके से ये मूल है जिसमें क्षेत्र है, मान लो ये परिपक्वन क्षेत्र है और ये हमारा दीर्घीकृत क्षेत्र है और फिर ये हमारा, आ, हमारा विभज्योतक क्षेत्र और नीचे मूल गोप है, ठीक। चलो जी समझ में आ गया। अच्छा ऐसे कर लो, चलो ये नीचे आवरण था, इसको हमने क्या बोला? मूल गोप, ये नीचे है, ठीक है। और ये जो क्षेत्र है, ये ये वाला दिख रहा है, ये वाला, ये हमारा कौन भैया? ये हमारा विभज्योतक क्षेत्र, इसके ऊपर दीर्घीकृत क्षेत्र और फाइनली ऊपर कौन है हमारा भैया? परिपक्वन क्षेत्र, ठीक है। अब आप मुझे बताना, इस मूल को जब मैं काटूंगा, इस मूल को जब मैं काटूंगा, काटा, हाँ जी, हाँ जी आफरीन, हाँ जी आफरीन, बिल्कुल आफरीन, बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो आप बोलेंगे सर उस हिसाब से तो ये मूल जो है ऊपर की तरफ वृद्धि कर रही है, ऊपर की तरफ नहीं बेटा, ये कोशिकाएँ बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, अब बढ़ती जाएँगी, बढ़ती जाएँगी, बढ़ती जाएँगी, तो ये वाला भाग भी तो नीचे आता जाएगा, नहीं आता जाएगा। सोचो कोशिकाएँ यहाँ जाती जा रही हैं तो ये वाला भाग, जब कोशिकाएँ यहाँ जाएँगी खिसकाएँगी, अब इससे ऊपर खिसक नहीं सकता, तो ये भाग नीचे की तरफ आएगा या नहीं आएगा? सिंपल। हाँ जी, जो मैं चीज बता रहा था ध्यान से सुनना, ये मूल थी, इसको मैंने काटा, काटने के बाद जरा सोचिए सामने जब आपके रखूँगा कैसी दिखाई देंगी? गोल दिखाई देगी। चलो जी गोल दिखेगा। इतना सा बात कंसेप्ट समझ में आ गया, इतनी सी बात समझ में आ गई, यहाँ तक क्लियर है। अब ध्यान से सुनना, अब बाबू ध्यान से सुनिएगा और सोच समझकर मुझे बताइएगा, ये भाग जब हमने काटा और काटकर सामने दिखाया तो इसके अंदर क्या मिलेगा? यही पूछोगे ना सर इसको काटेंगे, काटने के बाद अंदर क्या मिलेगा? तो देखिएगा सबसे बाहर एक आवरण होता है जिसका नाम होता है बाह्य त्वचा। क्या बोला हमने? सबसे बाहर एक आवरण था जिसका नाम था बाह्य त्वचा, ठीक है। अब बाह्य त्वचा किससे बनी हुई है? बाह्य त्वचा की कोशिकाओं से। किससे बनी हुई है? बाह्य त्वचा की कोशिकाओं से। सुनना सुनना ध्यान से सुनना, हालाँकि ये अगले चैप्टर में है लेकिन अभी मैं आपको बता देता हूँ किससे बनाई हुई है बाह्य त्वचा। बाह्य त्वचा की कोशिकाएँ हैं ये साहब, ये क्या है? कोशिकाएँ हैं। अंदर क्या मिलेगा? अंदर भैया वलकुट होता है, फिर वो वलकुट जो होता है विभेदित होता है, अधस्त्वचा होती है, वलकुट सतह होती है, अंतस्त्वचा होती है, परिरंभ होता है, मज्जा होती है, संवहन बंडल होते हैं, बहुत कुछ होता है अंदर। मैं अंदर जो माल मसाला जो अंदर मिलेगा उसकी बात ही नहीं कर रहा, ठीक है सर। इसका मतलब सर विभज्योतक क्षेत्र की पुरानी कोशिका ही हमेशा विभाज, विभाजन करती है। देख बेटा आफरीन एक सेकंड रुकना, पहले ये समझा दूँ फिर वो भी चीज बताता हूँ। देखो हाँ जी, अब आप मुझे बताना ये जो मैंने काटा था ये कौन सा क्षेत्र काटा था? ये मैंने कौन सा क्षेत्र काटा था? ये परिपक्वन क्षेत्र को काटकर मैंने ऐसे काटा और काटकर देखा, ठीक। मुझे क्या दिखाई दे रही है इस परिपक्वन क्षेत्र में? सबसे बाहरी आवरण जो है जिसका नाम है बाह्य त्वचा, ये दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब इस बाह्य त्वचा की कुछ कोशिकाएँ, कुछ कोशिकाएँ बाहर की तरफ परिवर्धित हो जाती हैं, यानी विकास कर लेती हैं इस तरीके से।
ठीक है, वो कोशिका, ध्यान से सुनना, बाह्य त्वचा की वो कोशिकाएं जो बाहर आ रही हैं, जो बाहर आ रही हैं, इन कोशिकाओं का एक स्पेसिफिक नाम होता है। वो कोशिकाएं जो बाहर की तरफ आ रही हैं, भाई सोचो ये एक कोशिका है और इस कोशिका ने क्या किया, विकास किया, एक तंतु रूपी संरचना का निर्माण कर दिया, खत्म। तो ये कोशिका कौन सी थी? ये कोशिका बाह्य त्वचा की कोशिका थी। इसका नाम है बेटा याद रखना ट्राइकोब्लास्ट। ट्राइकोब्लास्ट। तो ट्राइकोब्लास्ट कौन थी? वो कोशिका, किसकी कोशिका? बाह्य त्वचा की वो कोशिका जो विकास कर रही है, परिवर्धन कर रही है और बाहर की तरफ निकलकर आ रही है। यही संरचना क्या कहलाती है? मूल रोम कहलाती है। और यही मूल रोम क्या करेगा मेरे भाई? बाहर से जल का अवशोषण करेगा। सर मुझे अनुदैर्ध्य और अनुप्रस्थ में कंफ्यूजन होता है, चलो इसको भी बता देते हैं। चलो वो बच्चे जिनको ये नहीं पता अनुदैर्ध्य क्या होता है, अनुप्रस्थ क्या होता है, वो भी बता देता हूं, ठीक है। देख मेरे बच्चे, ध्यान से देखना, ध्यान से सुनना। तुम्हें अगर अनुप्रस्थ अनुदैर्ध्य नहीं पता तो पता नहीं कैसे तुमने मानव शारीरिकी पढ़ ली है भैया। देखो सोनम, आपको ये दिखाई दे रहा है, दिख रहा है, ये संरचना दिख रही है। अगर मैं इसको ऐसे काटूंगा, ये वाला, इसे हम अंग्रेजी में बोलते हैं ट्रांसवर्स सेक्शन, अनुप्रस्थ काट। और अगर मैं इसको ऐसे काटूंगा, अनुलंबी, अनुदैर्ध्य काट, लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन। अब आप मुझे बताएं, अब याद रहेगा या अभी भी भूल जाएंगे? जल्दी से मुझे बताएं, क्या अब याद रहेगा कि भूल जाएंगे? सर स्टडी के लिए कौन सा रीजन यूज करते हैं? सारे रीजन यूज करते हैं भैया, स्टडी करनी होती है, लेकिन मुख्य रूप से कौन सा यूज में लेते हैं? हमारा ये वाला, क्योंकि यही वो क्षेत्र है जहां से जल का अवशोषण होता है, खनिजों का अवशोषण होता है। ठीक है बाबू, अब समझ में आ गया, झकाझक क्लियर है। चलो अब आगे चलते हैं और अब समय हुआ है किसका? क्विज का। अब मैं लेकर आ जाता हूं बेटा जी क्विज। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आता हुआ फर्स्ट, मूल गोप का कार्य क्या है? पहला, इस पर मूल रोम उत्पन्न होते हैं, यह जड़ की वृद्धि करती है, यह मूल के सिरे पर स्थित कोमल कोशिकाओं को नष्ट होने से बचाती है, इसका कोई कार्य नहीं है। सोच समझ कर लगाइएगा। मूल गोप का कार्य क्या था?
क्विज नहीं आया, क्विज नहीं आया। यदि प्राथमिक मूल निरंतर वृद्धि करती रहे तो इससे विकसित होने वाली जड़ तंत्र कहलाती है। मूसला जड़ तंत्र, रेशेदार जड़ तंत्र, अपस्थानिक जड़ तंत्र या इनमें से कोई नहीं। चलिए समय हुआ समाप्त, आइए डिस्कस करते हैं बेटा जी। जिनके प्रश्न नहीं आया है, क्या आप लोगों ने अपनी ऐप को अपडेट कर रखा है? पहले तो मुझे बता दो, ऐप अपडेटेड है या नहीं है? अच्छा, एक और चीज, एक और चीज मुझे पता लगी, वो बच्चे जो स्टार्टिंग से क्लास में नहीं आते हैं उनके भी ऐप पर क्विज नहीं आता है। यह भी चीज है याद रखना, जो क्लास स्टार्ट होने के 5-10 मिनट बाद आते हैं, 10-15 मिनट बाद आते हैं, नहीं आएगा प्रश्न। स्टार्टिंग से क्लास में आया करो, है ना, तो ही ऐप पर आएगा। एक तो ये कारण, दूसरा अपनी ऐप को अपडेट भी कर लेना, ठीक है। और जिनके प्रश्न आया है, वेल डन, जरा जल्दी से सिंपल सा बताएँ, मूल गोप का कार्य क्या था? सिंपल मेरे भाई, मूल के सिरे पर जो स्थित जो कोमल कोशिकाएँ थी, कौन सी थी? विभज्योतक क्षेत्र की कोशिकाएँ थी, उनको नष्ट होने से बचा रही थी। तो आंसर ये हो जाएगा, सिंपल, ठीक है। दूसरा प्रश्न, प्राथमिक मूल निरंतर वृद्धि कर रही है, यानी हटी नहीं रही है, अल्प आयु की नहीं है, लगातार वृद्धि कर रही है, उससे शाखाएँ निकलेंगी, सीधी सी बात है। कौन होएगा? मूसला जड़ तंत्र, खत्म, सिंपल सा था। बताओ सर, मैं तो 10 मिनट बाद आया, मेरे तब भी क्विज आ गया। आ सकता है, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये एक टेक्निकल ग्लिच हो सकती है जो कई सारे केसेस में देखी गई है मेरे भाई। क्या कि वो बच्चे जो लेट आते हैं उनके भी आने की संभावनाएँ जो है ना क्विज की, वो थोड़ी सी कम हो जाती है। मैं ये कहना चाह रहा था, ऐसा नहीं है कि जो लेट आएगा उसके नहीं आएगा, आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता है। तो ये मत कहना सर हमारे नहीं आया। अगर आप टाइम पर नहीं आए हैं और आपका ऐप अब अगर अपडेटेड नहीं है, तो ये दो कारण देखे गए हैं अभी तक इस ऐप में कि इस वजह से नहीं आते हैं। हाँ जी, सर जो एडवेंटेशियस रूट होती हैं वो भी मूलांकुर द्वारा बनाई जाती हैं। बाबू मयंक त्यागी, आपने पिछला लेक्चर नहीं देखा है, अगर देखा होता तो ऐसी बात ना बोलते। शतावर है कोमल, शतावर, शतावर, शतावर नाम सुना है? शतावर सब्जी बनाई जाती है, एस्पैरेगस, ठीक है। चलो अब आगे चलते हैं। ये था बेटा जी हमारा। अब एक गुड़िया ने प्रश्न पूछा था, क्या पूछा था गुड़िया आफरीन, एक बार वापस से मुझे बता दो क्या था आपका प्रश्न। हाँ जी जल्दी से मुझे बताओ, अगर किसी का कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं, क्योंकि अब हम स्टार्ट करने वाले हैं तना, ठीक है। लॉजिकल डाउट पूछेगा, आलतू फालतू मत पूछिएगा। सर इसका मतलब विभज्योतक क्षेत्र की पुरानी कोशिकाएँ हमेशा विभाजन करती हैं। यस, देखो देखो देखो, ध्यान से सुनना आफरीन, ध्यान से सुनना। देखो बेटा, ये मेरे हाथ में एक कोशिका जिसको मैं यहां पर बनाता हूं, एक कोशिका मेरे हाथ में, ठीक है। विभाजन किया, दो कोशिका बनाई, ठीक है। अब आप जब अगला चैप्टर पढ़ेंगे ना, जिसका नाम है पुष्पी पादपों की शारीरी, शारीर, अगला जो चैप्टर है उसका नाम क्या है? पुष्पी पादपों का शारीर या शारीरिकी का मतलब क्या होता है? अंदरूनी संरचना का अध्ययन। जहां पर आप ऊतक पढ़ेंगे, पादपों में दो प्रकार के ऊतक होते हैं, एक विभज्योतक और एक स्थायी। सुनना मेरी बात, सभी के सभी बच्चे ध्यान से सुनिएगा। हाँ, मेरिस्टमी क्रिया क्या होती है बता रहा हूं मेरे भाई, सुन लो सुन लो सुन लो सुन लो सुन लो। अगला जो चैप्टर है उसका नाम है एनाटॉमी ऑफ Flowering Plants, यानी पुष्पीय पादपों का शारीर। ये वाला कौन सा चल रहा है? पुष्पीय पादपों की आकारिकी। दोनों में कॉमन क्या था? पुष्पी पादप, यानी दोनों चैप्टर में हम कौन से पादपों की बात कर रहे हैं? पुष्पी पादप की, जिनमें पुष्प होंगे, जिनको हम एंजियोस्पर्म बोलते हैं, ठीक है। अंतर क्या था? इस चैप्टर में हम देख रहे हैं आकारिकी, अगले चैप्टर में हम देखेंगे शारीर। अब आकारिकी का मतलब बाहरी अध्ययन, और शारीर वर्ड किससे है? शारीरिकी। शरीर मत कर देना, शरीर नहीं है, शरीर शारीर है। शारीरिकी का मतलब होता है, एनाटॉमी का मतलब होता है आंतरिक अध्ययन, जो मैंने आपको इस कोर्स में स्टार्टिंग में कुछ विज्ञान बताए थे, अगर आपने पढ़े हो तो। एनाटॉमी शारीरिकी का मतलब होता है आंतरिक अध्ययन, ठीक है। अब ध्यान से सुनिएगा कृपया करके। जब हम आंतरिक अध्ययन करते हैं किसी पेड़ के अंदर, किसी पेड़ के अंदर जब हम आंतरिक अध्ययन करते हैं तो हमें दो प्रकार के ऊतक मिलते हैं। एक का नाम होता है विभज्योतक, ध्यान से सुनना, एक होते हैं विभज्योतक ऊतक और एक होते हैं स्थायी ऊतक। बाबू जरा जल्दी से ध्यान से सोचो, स्थायी का मतलब क्या है, परमानेंट का मतलब क्या है, ध्यान से सुनना। देखो, एक मैं हूं, एक कोशिका हूं, समझना, मैं एक कोशिका हूं और धड़ाई धड़ धड़ाई धड़ फटाई फट फटाई फट काम करे जा रहा हूं, लगातार काम कर रहा हूं, काम कर रहा हूं, काम कर रहा हूं, काम कर रहा हूं, ठीक है। और एक ऐसा ऊतक सुस्त पड़ा है, स्थायी रूप से, परमानेंट है, कोई दिक्कत ही नहीं है, मौज चल रही है बेटे, मौज चल रही है इसकी। तो इससे क्या पता लगा कि कौन से ऊतक की कोशिकाएं लगातार विभाजन करती है। आप बोलेंगे सर विभज्योतक ऊतक जो होता है उनकी कोशिकाएं लगातार क्या करती हैं, विभाजन करती है। ये चीज समझ में आ गई। जबकि स्थायी ऊतक की कोशिका विभाजन नहीं करती, यानी विभाजन की क्षमता यहां पर है, इनमें विभाजन की क्षमता नहीं है। ठीक है, अब इसको ध्यान से सुनना और समझना, ध्यान से सुनना और समझना मेरे बाबू, ध्यान से सुनना। सोचो मैं अभी हूं, मान लेते हैं 34 वर्ष का, है ना, मैं अभी कमा रहा हूं, काम कर रहा हूं। सुनना, मैं अभी काम कर रहा हूं, कमा रहा हूं, पैसे कमा रहा हूं, यानी मैं कार्य कर रहा हूं, मैं कार्य कर रहा हूं। विभज्योतक ऊतक कौन सी थी? वो जो विभाजन कर रही है, यानी कार्य कर रही है, मैं काम कर रहा था, ठीक है। और मैं ही, मैं ही लगभग लगभग 50 या 55 की आयु के समय पर आकर क्या कर लूंगा, रिटायरमेंट कर लूंगा, रिटायरमेंट ले लूंगा, ले लूंगा। अब उसके बाद मैं काम नहीं करूंगा, अब उसके बाद मैं काम नहीं करूंगा। अब मैं हो गया हूं स्थायी, अब मैं बढ़िया रोज टीवी देखूंगा, अपने बच्चों को खिलाऊंगा, या उनके अगर बच्चे हो जाएंगे तो उनको खिलाऊंगा, यानी मैं हो गया हूं अब स्थायी, हो गया परमानेंट। अब थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाएं, क्या मैं यही बोल सकता हूं कि मैं पहले विभज्योतक था और बाद में स्थायी हो गया, मैं पहले काम कर रहा था बाद में काम नहीं कर रहा हूं? बोल सकते हैं ना, बोल सकते हैं। तो वो बच्चा जिसने ये पूछा सर विभज्योतक क्रिया क्या होती है, तो विभज्योतकी क्रिया का मतलब होता है कि विभज्योतक ऊतक की कोशिका जो क्रिया कर रही है। अब क्या क्रिया करेगी सर? विभाजन करेगी, खत्म। विभज्योतक क्रिया का मतलब क्या था कि विभज्योतक ऊतक की कोशिका जो लगातार क्रिया कर रही है, जो लगातार विभाजन कर रही है, जो लगातार काम कर रही है, वो है विभज्योतक क्रिया। अब क्या काम कर रही है सोचिए, इधर देखिए, यह है विभज्योतक ऊतक की कोशिका। ध्यान से सुनना बेटा जी, यस, क्या बात है खुशी उपाध्याय, वेल डन बेटा। तो क्या सर विभज्योतक ऊतक की कोशिका अस्थाई है? वेल डन, बहुत अच्छे, वेरी गुड। ये स्थायी है, ये अस्थाई है, अस्थाई है, लगातार काम करते जा रही है, अस्थाई है, ठीक है। अब देखो, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, ये है विभज्योतक ऊतक की कोशिका, ये है विभज्योतक ऊतक की कोशिका। अब मैं पेड़ की बात कर रहा हूं, अब मैं मेरी बात नहीं कर रहा, मैंने मीनिंग बता दिया है आपको कि दोनों में अंतर क्या है। अब ध्यान से सुनना, ये एक विभज्योतक ऊतक की कोशिका जिसने विभाजन किया, दो कोशिका बनाई, ये कोशिका और ये कोशिका। अब ये जो कोशिका है इसमें विभाजन की क्षमता है, सुनना ध्यान से, इसमें विभाजन की क्षमता है और इसमें विभाजन की क्षमता नहीं है।
इसमें विभाजन की क्षमता नहीं है। अब आप सोचिए ये कौन सा होगा, ये कोशिका कौन सी होगी? आप बोलेंगे सर ये विभज्योतक होएगी, सर ये विभज्योतक होएगी क्योंकि इसमें विभाजन की क्षमता है। लेकिन सर ये वाली, इसमें विभाजन की क्षमता नहीं है, ये स्थायी हो गई। मैंने कहा वेल डन, वेरी गुड। अब ये विभाजन नहीं करेगी, चलो ठीक है, लेकिन अब ये तो विभाजन करेगी, फिर ये विभाजन करेगी, फिर दो बनाएगी, फिर उनमें से फिर एक वापस से विभाजन करने की क्षमता रखेगी, एक नहीं रखेगी, फिर स्थायी बन जाएगी। तो जरा सोच समझकर मुझे बताओ, एक थोड़ा सा एक सिंपल सा प्रश्न मैं आपसे पूछता हूं। एक कंडीशन ये थी और दूसरी कंडीशन ये है कि ये विभज्योतक ऊतक की कोशिका, इसने विभाजन किया, दो कोशिका बनाई, दोनों में अगर विभाजन की क्षमता नहीं होएगी, ये भी स्थायी, और साहब ये भी अगर स्थायी होएगी, तो उस हिसाब से बाबू जरा सोचो, ऐसा अगर होता तो क्या विभज्योतक ऊतक की कोशिका बचती? दिमाग लगाओ, इस परिस्थिति में विभज्योतक ऊतक की कोशिका बचती और नई नई स्थायी कोशिका बनती? नहीं, क्योंकि सारी विभज्योतक अगर स्थायी में बदल जाती, अब, अब क्या होगा? तो इसीलिए क्या होता है कि विभज्योतक ऊतक की कोशिकाएं क्रियाशीलता दिखाती हैं और क्या करती हैं, कुछ भाग विभज्योतकी रहता है और कुछ भाग स्थायी में बदल जाता है। ये थी पूरी कहानी, मेरी जुबानी आपको समझ में आनी कि नहीं आनी, जरा जल्दी से मुझे बतानी। सर जो सेल विभाजन नहीं करेगी वो अस्थाई है? नहीं बेटा, जो विभाजन नहीं करेगी वो स्थायी है। विभाजन नहीं कर रही है, काम खत्म, रिटायरमेंट ले लिया, अब कुछ नहीं कर रहा हूं, बस पड़ा हूं, परमानेंटली पड़ा हूं, कुछ काम ही नहीं कर रहा। तो अस्थाई जो होंगी, सॉरी जो स्थायी होंगी वो कैसी होंगी, आपकी विभाजन करने की क्षमता उनमें नहीं होएगी। बताएँ, समझ में आ गया? Very good. तो ये था बेटा जी आफरीन जिसने ये प्रश्न पूछा था। क्लियर है बेटा, समझ में आ गया, कंफ्यूजन तो नहीं है? चलें आगे। चलो बेटा, हाँ जी, अब ये हमारा खत्म हुआ इस चैप्टर में क्या मूल हमने पढ़ा इस चैप्टर में क्या आकार की, जब हम देखते हैं बाहर से, जब हम देखते हैं तो हमें मूल दिख रही है, मूल के बारे में बात कर ली। अब बात करने वाले हैं किसके बारे में, तने के बारे में। ठीक है, चलो जी सर प्लीज बता दीजिए रिजल्ट लाए या नहीं? नहीं लाए। तुम यहां पढ़ने आए हो कि बार बार एक ही चीज को कुरेद रहे हो? सर रिजल्ट नहीं लाए, रिजल्ट नहीं लाए, रिजल्ट नहीं लाए।
भैया मैं भूल गया, सच्ची बात बताऊं मैं भूल गया, मैं भूल गया वास्तव में, मेरे को याद नहीं रहा क्योंकि कल एक दिन का गैप पड़ गया, इस वजह से मैं भूल गया। नहीं अगर होता गैप तो मैं डेफिनेटली लेकर आता। बस बाबू ठीक है, सुन लिया, अब मत पूछना। सर ऐसे विभाजन नहीं होगा तो वृद्धि रुक जाएगी। यस बिल्कुल रुक जाएगी। चलो आइए अब आगे चलते हैं और कृपया करके पढ़ते हैं किसके बारे में, तने के बारे में। आइए बात कर रहे हैं किसके बारे में, तने के बारे में। ठीक है बेटा, तना, सबसे पहली बात आपको यह पता होना चाहिए, संजीव साहनी इस चीज का कोई समय होता है, कोई बात करने का कोई समय होता है। अभी पढ़ाई कर रहे हैं, कृपया करके क्यों नहीं समझते तुम, बिल्कुल ही भोंदू राम हो क्या? मैं यहां पर पढ़ा रहा हूं सर, स्पेशल कोर्स चला है सर, बता दो उसके बारे में। अबे तुम पढ़ने आए हो क्या करने आए हो? सर इसका मतलब मेरिस्टेमेटिक रिटायरमेंट लेकर अस्थाई हो जाती हैं, मेरिस्टेमेटिक रिटायरमेंट लेकर स्थायी हो रही हैं। अस्थाई का मतलब क्या होता है? सोच, सोच, दिमाग लगा। अस्थाई और स्थायी का मीनिंग समझ में आता है आपको? स्थायी का मतलब क्या है? मैंने बोला ये पेन स्थायी रूप से यहां पर पड़ा है, यानी पड़ा है, और मैंने बोला मैं अस्थाई हूं, मैं चल रहा हूं, दौड़ रहा हूं, भाग रहा हूं, क्या मैं स्थायी हूं? नहीं। काम कौन कर रहा है? अस्थाई के स्थायी? अस्थाई। काम कौन कर रहा है? विभज्योतक के स्थायी? विभज्योतक। अब जरा सोच, विभज्योतक काम कर करके कर करके कर करके कर करके क्या बनाता जा रहा है? स्थायी में बदलता जा रहा है। कुछ भाग उसका विभज्योतकी भी रह जाता है। सर मेरिस्टेमेटिक सेल जिंदगी भर विभाजन करती है? हां जी विभाजन करती है। सर तो अस्थाई क्या है? बाबू ये विभज्योतक ऊतक अस्थाई है, और ये अस्थाई जो था वो इस वजह से था क्योंकि ये लगातार विभाजन करता जा रहा है। लेकिन जब ये विभाजन करता है तो कुछ कोशिकाएं इसकी बदल जाती है किसमें? स्थायी में। हाँ सर अगली वाली विभाजन करेगी तो क्या पहले वाली भी विभाजन करेगी? यार तुम बिल्कुल कसम से बुड़बक हो क्या? ये कोशिका जब विभाजन करके दो बना देगी तो क्या ये रहेगी?
रहेगी ये? तुमने कोशिका चैप्टर बिल्कुल नहीं पढ़ा। ये कोशिका विभाजन करी, इसने नई कोशिका बना दी, क्या ये रहेगी? ये दो बनी ना, अब इन दोनों में से एक विभाजन की क्षमता रखती है, एक नहीं रखती है। जो नहीं रखती है वो स्थायी है। It means विभज्योतक कोशिका किसमें बदल गई है? स्थायी में भी बदल गई और विभज्योतक में भी बदल गई है। सर ये अस्थायी मिल ही क्यों रही है फिर? बेटा अगर ये अस्थायी जो थी ना विभज्योतक, अगर ये नहीं मिलती तो बाबू जरा सोच समझकर मुझे बता, अगर ये नहीं मिलती तो विभाजन कौन करता मेरे बाबू? सर दोनों संतति विभज्योतक नहीं हो सकती? हो सकती हैं, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, हो सकती हैं, लेकिन बात जो आ रही है वो ये कि आखिर ये कैसे बनेगी, तो इसी के कारण ये बनती है। अब ठीक है, और उदाहरण दूँ, देख मैं हूँ, मैं काम कर रहा हूँ, मैं काम कर रहा हूँ, ठीक है, सिंपल। मेरे से दो बच्चे पैदा हुए, मैं खत्म। मेरे से दो बच्चे पैदा हुए, मैं खत्म, ठीक। अब इन दोनों बच्चों में से एक जो है वो नालायक है, काम नहीं कर रहा, सुस्त पड़ा है, और एक काम करता है। एक काम कर रहा है, एक क्रियाशील है और एक काम नहीं कर रहा। जो काम नहीं कर रहा है स्थायी रूप से पड़ा है, जो अस्थायी है यानी लगातार काम करे जा रहा है, करे जा रहा है, करे जा रहा है, ठीक है, समझ में आ गया। अब ये सुस्त पड़ा है, इसकी शादी ही नहीं हुई, ये आगे और बच्चे नहीं पैदा कर रहा, यानी ये विभाजन नहीं करेगा जो स्थायी था। लेकिन जो काम कर रहा है उसको नौकरी मिल गई, उसकी शादी हो गई, फिर उससे बच्चे पैदा हुए और दो हुए, उनमें से फिर एक और सुस्त हो गया, नहीं काम कर रहा, मर्जी है, दूसरा काम कर रहा है। तो ये था कहने का मतलब। तुम लोग बिल्कुल ही मतलब बिल्कुल ही बिल्कुल भोंदू दिमाग के हो क्या? फिर वापस से वही प्रश्न, सर अस्थाई क्या कर रही है? मेरे बाल खा गई है अस्थाई, खत्म, ये है अस्थाई, ठीक है, ये होती है अस्थाई। तुम्हें पढ़ने से मतलब है नहीं, तुम्हें फालतू के प्रश्न करने हैं, तुम्हें सुनना है नहीं, बस सर अस्थाई क्या कर रही है, सर स्थायी क्या कर रही है, सर अस्थाई क्या कर रही है, सर स्थायी क्या कर रही है। पचास बार बताऊँ, कितने एग्जाम्पल दूँ? अरे खुद को मारकर दो बच्चे पैदा कर दिए, उनमें से एक काम नहीं कर रहा जो स्थायी है, काम कर रहा है जो अस्थायी है, जिसको मैंने विभज्योतक बोला, और क्या करूँ? ये देखो एक और आया, सर स्थायी कोशिका क्या वर्क करती है? अभी अगर और आए ना, यहीं से ब्लॉक कर दूँगा, फिर, फिर पूछते रहे ना फिर फालतू के प्रश्न।
सुन लो अब, लास्ट टाइम है this is. हाँ जी, बात कर रहे हैं किसकी? तने की। हटाइए, अब करते रहो बेटा अस्थाई स्थाई। तुम वास्तव में ना जो ये पूछ रहे हो ना सर ये अस्थाई क्या कर रही है, अस्थाई स्थाई क्या कर रही है, तुम वास्तव में तुम्हारा दिमाग जो है वो स्थायी हो चुका है, अब काम ही नहीं करने वाला। अब मस्त मौज लो बेटा, पोकेमोन देखो। बात कर रहे हैं किसकी? तने की। ठीक है, अब ध्यान से सुनना, तना किससे बनता है? आपको याद आ रहा होगा भ्रूण में कुछ प्रांकुर था, प्रांकुर, वो प्रांकुर आगे चलकर किसका निर्माण करता है? तने का। सिंपल सी बात, प्रांकुर आगे चलकर किसका निर्माण कर रहा है? तने का। ठीक है, अब सब उस तने पर निकल रही हैं शाखाएँ, उन शाखाओं पर निकल रही हैं क्या पत्तियाँ, उन शाखाओं पर ही क्या निकल रहे हैं फूल, और वो फूल बदल रहे हैं किसमें? फल में। अब जिनको समझ में नहीं आया इधर देखना, ये पेड़ और ये इसका तना, और ये तना किससे बना था? भ्रूण के प्रांकुर से। ये हमारी झकड़ा मूल है। ठीक है, अब ध्यान से सुनना, तना का निर्माण किससे हुआ? याद रखना प्रांकुर से, भूल मत जाना, किससे हुआ था? प्रांकुर से। अब इस तने में क्या मिलता है, ध्यान से सुनना, ये हम पहले भी बात कर चुके हैं, पिछले लेक्चर में भी मैंने आपको बताया था। इस तने पर कुछ क्षेत्र होते हैं, कुछ फूले हुए क्षेत्र होते हैं, जैसे आपने गन्ने में देखे होंगे ये वाले क्षेत्र। ठीक है, इनको हम बोलते हैं, नाम मैंने आपको पहले भी बताया था, इनको हम बोलते हैं पर्व संधि या गांठ। ये भी कौन है? पर्व संधि। ये भी कौन है? पर्व संधि। ये पर्व संधियाँ हैं, और दो पर्व संधियों के बीच में जो संरचना मिल रही है उसका नाम है पर्व, जिसको हम पोरियाँ भी बोलते हैं। इतनी सी बात मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गई होगी। ठीक है, चलो जी अब आगे चलते हैं। अच्छा, अंग्रेजी में क्या बोलते हैं वो भी बता देता हूं, नोड और इंटरनोड। सॉरी, इसको हम बोलते हैं नोड, इसको पर्व संधि को हम बोलते हैं नोड, और इसको हम बोलते हैं इंटरनोड। पर्व संधि को या गांठ को हम बोलते हैं नोड, और पर्व या पोरियों को हम बोलते हैं इंटरनोड।
ठीक है, चलो जी, अब साहब जो इंपॉर्टेंट चीज थी वो समझने की बात है, ध्यान से सुनना। ये जो पर्टिकुलरली ये जो गांठ है या पर्व संधि है या ये जो नोड है, यहां पर कुछ छोटी-छोटी कलिकाएं होती हैं। क्या होती हैं? कुछ कलिकाएं होती हैं। ये कलिका, ये कलिका, ये कलिका। सिमिलरली यहां पर भी कलिकाएं होती हैं। अब जरा सोचिए, दो तरीके से कलिकाएं मिल रही हैं, एक वो कलिका जो यहां पर मिल रही है और एक वो कलिका जो यहां पर मिल रही है। ये कलिका का नाम क्या होएगा? मैं दो शब्द ले रहा हूं, एक है कक्षस्थ कलिका और एक है शीर्षस्थ कलिका। दो वर्ड हैं, शीर्षस्थ कलिका, कक्षस्थ कलिका। जरा सोचिए, एक कलिका में वर्ड आ रहा है शीर्ष आ रहा है, इस पेड़ में ये वाला भाग क्या था? शीर्ष था। तो यहां पर जो कलिका मिलेगी उसे हम क्या बोलेंगे? शीर्षस्थ कलिका। ठीक है, जबकि ये वाली कलिका जो यहां पर इसके अक्ष पर मिल रही है वो क्या कहलाएँगी? अक्षीय, अक्षीय या अक्षस्थ कलिका। ठीक है, अब साहब इन कलिकाओं का कार्य क्या है? ये तो समझ में आ गया कि नाम जो था हमने इन कलिकाओं का किस आधार पर दिया, इनकी लोकेशन के आधार पर। अब कार्य क्या है? कार्य क्या है भैया? ये शीर्षस्थ कलिका, ये अक्षीय कलिका एक प्रकार की विभज्योतक ऊतक है। क्या बोला? एक प्रकार के विभज्योतक है। अब अभी अभी मैंने आपको बताया था विभज्योतक का मतलब वे कोशिकाएं जो लगातार विभाजन करती हैं, वे कोशिका, ये भी क्या है? विभज्योतक है। वे कोशिकाएं जो लगातार क्या करेंगी? विभाजन करेंगी। चलो जी, अब जरा सोचिए यहां पर इस कलिका में, अगर इस, इस कलिका में इस विभज्योतक कोशिका जो यहां पर मिल रही है इस कलिका के रूप में, वो लगातार विभाजन करेंगी तो ये तना बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा। हाँ जी, तो ये क्या कर रही है? आप बोलेंगे सर ये लंबाई बढ़वा रही थी। मैंने कहा वेल डन, वेरी गुड, एक पेड़ की तने की लंबाई बढ़ रही है इस कलिका के कारण, ये कलिका वृद्धि करती जा रही है। ठीक है, अब साहब बात आई इसकी अक्षस्थ कलिका या अक्षीय कलिका। ठीक है, ये क्या कर रही है? अब देखिएगा इस कलिका, ध्यान से सुनना, ये जो कलिका जो होती है ये निर्माण करती है एक पत्ती का। किसका? लीफ का। ध्यान से सुनना, किसका निर्माण किया भैया? लीफ का। आलो जी, इसने निर्माण किया पत्ती का। ठीक, अब ध्यान से देखना, ध्यान से सुनना, ये पत्ती बनी। अब इस पत्ती में कोई भी बच्चा अगर मुझे बताना चाहता है ये क्या है, अगर जानता है इस पत्ती के अंदर ये वाला क्षेत्र जो है ये, ये क्या है, कोई भी अगर बताना चाहे तो।
Very good S R, well done. Good morning sir, बहुत अच्छे बेटा, वेल डन, जाग गए बेटा आप, बहुत अच्छे, गुड मॉर्निंग बेटा, गुड मॉर्निंग। मध्य शिरा, वेरी गुड। क्या है ये? मध्य शिरा। ये पर्णाधार है, ओके। ये शिरा विन्यास है, वेरी गुड। ये कलिका है, बहुत अच्छे। मैंने आपसे सिंपल से इतनी सी पूछा, ये क्या है? ये 10वीं क्लास में आ जाता है, आपने नहीं पढ़ा है कोई बात नहीं, लेकिन अब याद रखना ये है एक पत्ती के अंदर मध्य शिरा। वर्ड याद रखना, क्या कहलाती है? मध्य शिरा। ठीक है, तो मैंने आपसे क्या बोला, क्या बोला कि भैया ये कलिका, इस कलिका ने, इस कलिका की कोशिकाएँ जो थी वो कैसी थी? विभज्योतक थी। लगातार क्या करेंगी? विभाजन करेंगी। विभाजन करती जा रही, करती जा रही, करती जा रही, किसका निर्माण कर दिया भैया? पर्ण का, पत्ती का। चलो जी, बहुत अच्छी बात है। अब इस पत्ती में यहां पर ये थी मध्य शिरा, और अब आप बोलेंगे सर बाकी बचा हुआ भाग क्या होता है? इसको बोला जाता है स्तारिका। ये जो भाग, जैसे ये एक पत्ती है, ठीक है, इस पत्ती में ये क्या है बेटा? मध्य शिरा। ये पूरा बचा हुआ पूरा का पूरा भाग जो होता है इसको हम बोलते हैं स्तारिका, या इसको हम पर्ण फलक भी बोल देते हैं, ठीक है। और ये जो होता है इसको हम, ये डंडी जो होती है इसको हम बोलते हैं पर्णवृंत, ठीक है। तो बाबू मैंने तो इसकी बात करी नहीं, मैं तो इसकी बात कर रहा था कि भैया ये कलिका ने एक पर्ण का निर्माण किया और इस पर्ण में कहीं ना कहीं मध्य शिरा मिल रही थी। चलो जी, बहुत अच्छी बात है। सर अब आगे क्या होएगा? आगे ध्यान से सुनना, मेरी बात को गौर से सुनिएगा, ध्यान से सुनिए। अब इमेजिन करो इस पत्ती में या इस पत्ती की अगर मैं बात करूं, दोनों सेम टू सेम, इस पत्ती में इस पत्ती में क्या होएगा देखना जरा, देखिएगा क्या दिखाई दे रहा है आपको होते हुए, क्या खत्म होते हुए दिखाई दे रहा है। आप बोलेंगे सर ये जो स्तारिक, सर ये जो स्तारिका वाला भाग था ये सारा का सारा धीरे धीरे हो गया खत्म। हालांकि मेरे पेन चलाते ही पूरा एकदम से खत्म हो गया, लेकिन आपको समझना पड़ेगा धीरे धीरे पूरा का पूरा स्तारिका भाग जो था, जिसे हम पर्ण फलक या लेमिना भी बोल देते हैं, ये धीरे धीरे हो जाएगा खत्म। अब बाबू आप जरा सोचिए, अगर ये धीरे धीरे खत्म हो जाएगा तो क्या रह जाएगा? आप बोलेंगे सर एक डंडी सी रह गई है, सर ये एक डंडी सी रह गई है। भैया यही डंडी, यही जो मध्य शिरा पहले उस पत्ती की थी, अब यही आगे की तरफ वृद्धि कर रही है और वृद्धि करते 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 अब ये संरचना क्या कहलाएगी आपकी, भूलना मत, क्या? शाखा। इसी को ही हम क्या बोलेंगे? शाखा। तो मैक्सिमम बच्चों को तो यह पता ही नहीं था शाखा कैसे बनती है। याद रखेंगे कैसे बनी, याद रखेंगे कैसे बनी शाखा, भूलेंगे तो नहीं। ये है ब्रांच, ये है शाखा, इस तरीके से बनी है क्या? शाखा। खत्म नहीं हुआ अभी, खत्म नहीं हुआ अभी, रुको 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 रुको। अब देखो ये जो पत्ती थी इसकी ये जो मध्य शिरा थी यही थी ना, पर्णफलक तो खत्म, स्तारिका खत्म। अब यही मध्य शिरा आगे वृद्धि करती जा रही थी, करती जा रही थी, करती जा रही थी, और हमने बोला कि भैया ये जो है अब क्या है, एक शाखा है। मैंने कहा चलिए, शाकाल नहीं, शाकाल नहीं, कौन? शाखा है। ठीक है, अब ये जो शाखा जो है, इस शाखा पर भी मेरे भाई ध्यान से सुनना, क्या मिल रहे हैं? वही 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 जो अभी अभी आपको बताए थे। क्या मिल रहे हैं? दिमाग लगाएँ, यहां पर भी क्या मिल रहे हैं? पर्व संधि। क्या मिल रहा है? पर्व मिल रहा है। क्या मिल रहा है? पर्व संधि और पर्व मिल रहा है यहां पर। ठीक है, अब देखिए जरा यहां पर, मान लो ये वाला भाग, ये वाला भाग, ये वाला भाग, ये वाला भाग, ये है पर्व संधि। ये जो सफेद सफेद दिखाई है ये कौन है? पर्व संधि। अब वापस से देखो, वापस से देखो, अब इन पर्व संधियों पर भी कलिकाएं होंगी। जैसे अभी अभी मैंने आपको बताया पर्व संधियों पर क्या मिल रही थी? कलिकाएं मिल रही थी कि नहीं मिल रही थी? हाँ जी बिल्कुल मिल रही थी। वो कलिकाएं जो शीर्ष पर होंगी भैया क्या कराएँगी? लंबाई बढ़ाती जाएँगी। और वो जो यहां पर होंगी क्या कहलाएँगी? अक्षीय या कक्षस्थ। कक्ष, अक्षस्थ बोल दिया मैंने, कक्ष, कक्षस्थ होता है, अक्षस्थ नहीं, सॉरी गलती से अक्षस्थ बोल दिया, कक्षस्थ, कक्षस्थ बोलते हैं इसको। ठीक है, हाँ जी। अब कक्षस्थ कलिका या अक्षीय कलिका कहां पर मिल रही है? आप बोलेंगे सीधा सर ये तो सर नोड पर मिल रही थी, मिल रही थी, मिल रही थी, हाँ जी बिल्कुल मिल रही। अब ये क्या करेंगे, अब ध्यान से सुनना, ये जो कलिका यहां पर मिल रही है, अब ये कलिका दो प्रकार की हो सकती है। किस पे? इस शाखा पे। यानी ये जो शाखा है, इस शाखा पर तीन प्रकार की कलिकाएं मिल रही हैं। आप बोलेंगे तीन प्रकार की, मैं बोलूँगा हां। कैसे तीन प्रकार की, देखना देखना कैसे तीन प्रकार की, ध्यान से सुनना। एक तो भैया हमारी सीधी सीधी है ही है, कौन सी? ये जो शीर्षस्थ होएगी, शाखा के शीर्ष पे मिलेगी, शीर्षस्थ, ये तो है ही है शीर्षस्थ कलिका, ये वृद्धि करती जाएगी, शाखा की लंबाई बढ़ती जाएगी, ठीक है। जबकि दूसरी जिसको हमने क्या बोला था, कक्षस्थ। अब ये कक्षस्थ या ये अक्षीय जो है, जिसको हम अंग्रेजी में एक्सिलरी बड बोलते हैं, एक्सिलरी, ठीक है, ये कक्षस्थ, ये अक्षीय जो होती है, अब ये दो प्रकार की होती है। किस पे? इस शाखा पर। एक होती है कौन सी बेटा जी? पुष्पीय कलिका, पुष्पीय कलिका, और एक होती है पर्ण कलिका। अब आप मुझे बताना, एक है पुष्पीय कलिका और एक है पर्ण कलिका। जो पर्ण कलिका होएगी वो आगे चलकर किसका निर्माण करेगी? पर्ण का। और जो पुष्पीय कलिका होएगी वो आगे चलकर किसका निर्माण करेगी? पुष्प का। बाबू इस तरीके से बनता है पूरा प्ररोह तंत्र, इस तरीके से निर्माण होता है किसका? पूरे प्ररोह तंत्र का, ठीक है। तो बेबी नाज, बेबी एक काम करना बेटा, बेबी नाज क्या करना है आपने, जब ये लेक्चर खत्म हो जाए वापस से इसको दोहरा लेना, ठीक है। ये था पूरा का पूरा आपका प्ररोह तंत्र, कैसे निर्माण हुआ, कैसे बना है, इस तरीके से बनता है। ये पूरी डिटेल मैंने आपको ए टू जेड बता दी है। ये थी कहानी जो यहां पर हमारी बुक में इस तरीके से नहीं समझाई गई है, ठीक है। अब यहां पर ना हमारी बुक में एनसीईआरटी में दो वर्ड लिखे हुए हैं, एक है अंतस्थ या इसको बोला गया है कक्षीय, ठीक है। अंतस्थ भी बोल सकते हैं अथवा क्या बोल सकते हैं, कक्षीय। यानी जो मैंने यहां पर अक्षीय, कक्षस्थ, इसको हमने एक और नाम दिया अंतस्थ। ये लो, कहीं आप पूछोगे सर अंतस्थ तो बताया नहीं आपने, तो बाबू अंतस्थ बोल दो, अक्षीय बोल दो, कक्षस्थ बोल दो, कुल मिलाकर मैं हूं, अगर मेरे यहां पर लगी हुई है कलिका और मेरे यहां पर लगी हुई कलिका, ये है शीर्षस्थ कलिका, और जो यहां पर लगी हुई है, अक्ष पर लगी हुई है, एक्सिस पर लगी हुई है, वो है आपकी अक्षीय, कक्षस्थ या अंतस्थ कलिका। ये था पूरा, समझ में आ गया? चलें आगे। अब आगे चलते हैं बेटा जी और बात करते हैं कि ये जो तना जो होता है, ये तो समझ में आ गया कि भैया तना कैसे कैसे कहां कहां से बना, उस तने से क्या क्या कैसे कैसे चीजें बन रही हैं। अब आगे बात करते हैं इस तने का कार्य क्या है। ये जो तना होता है इसका कार्य क्या है? क्या तना सिर्फ और सिर्फ तना का कार्य लंबा होना और शाखाएं निकालना, उन शाखाओं पर पत्तियों का होना, पुष्पों का होना, उनका फैलना, सिर्फ यही कार्य होता है? सोचो, लंबा होना, शाखाएं निकालना, उन शाखाओं पर जो पत्तियां हैं, जो पुष्प हैं, उनको संभाले रखना, क्या सिर्फ यही कार्य होता है? सर शैश, सर ये शब्द समझ में नहीं आया सर, शैश, शैशव अवस्था, शैशव अवस्था समझ में नहीं आया। किसने पूछा है सर ये? खुशी ने। खुशी आप मुझे बताएं, पिछले लेक्चर में आप आए थे बेटा? खुशी जल्दी से आंसर दो, खुशी जल्दी से, क्या आप पिछले लेक्चर में आए थे? जल्दी से आंसर देना, आए थे? जल्दी से, जल्दी से आंसर दो, क्या आप पिछले लेक्चर में आए थे कि नहीं आए थे? यस सर आए थे। क्या मैंने आपको शैश्वत कुछ वर्ड बोला था? क्या मैंने आपको शिशु वर्ड बोला था? क्या बताया था? क्या बताया था? बताया था? याद आ गया? अब समझ में आ गया? तो मेरे ख्याल से आंसर आपको मिल गया होगा। शैश्वत अवस्था या शैशव अवस्था का मतलब क्या होता है? जब एक पेड़ शिशु अवस्था में होता है। ठीक, चलो जी अब आगे चलते हैं। बात आ रही थी कि भैया तने का जो प्रमुख कार्य है वो है शाखाओं को फैलाना, पत्ती, फूल तथा फल को संभाले रखना। ठीक है, ये हमें समझ में आता है। लेकिन इसके अलावा और भी कोई कार्य है? हाँ, क्या? पानी का, खनिज का, लवण का, इन सभी का संवहन करना। क्यों संवहन करना भैया? पत्तियों का पास पहुंचाना है पानी। कौन लेकर जाएगा? जाइलम नाम सुना होगा, होता है ना। जाइलम किसको लेकर जाएगा? जल को। जल में क्या घुले हुए हैं? खनिज घुले हुए हैं। किसके पास लेकर जाएगा? पत्ती के पास लेकर जाएगा। क्यों लेकर जाएगा? क्योंकि भैया पत्ती को क्या करना है? प्रकाश संश्लेषण करना। फिर प्रकाश संश्लेषण होने के बाद भोजन बनेगा, फिर उस भोजन को लाया जाएगा। किससे लाया जाएगा? फ्लोएम से लाया जाएगा। किससे होता हुआ आ रहा है? तने से। सिंपल। तो तने का कार्य क्या हुआ भैया? ये तो कर ही रहा है, साथ ही साथ संवहन भी तो करवा रहा है। किसका? जल का, खनिजों का, लवण का, भोजन का, इन सब का संवहन भी करा रहा है। ठीक है, सिंपल सा था। लेकिन क्या इस मेन कार्य के अलावा कुछ और कार्य भी हो सकते हैं क्या? हाँ बिल्कुल हो सकते हैं। अगर कुछ और कार्य हो रहे हैं तो क्या मैं ये नहीं बोलूंगा तने का रूपांतरण हो गया? बोल सकते हैं?
ये प्रिया वही होती है। हाँ जी प्रिया यादव वही होती है, एक्सिलरी बड ही होती है। जरा जल्दी से मुझे बताएँ कि अगर इसके अलावा अगर कोई और कार्य करेगा तना, तो क्या हम ये नहीं बोलेंगे कि तना रूपांतरित हो गया है, रूपांतरण हो गया, तने का मॉडिफिकेशन हो गया? बोल सकते हैं, नहीं बोल सकते? तो क्या कार्य कर सकता है इसके अलावा और क्या कार्य कर सकता है तना? तो आप अच्छे तरीके से जानते हैं आलू क्या है, एक तना है। अदरक क्या है, एक तना है। हल्दी क्या है, एक तना है। ठीक है, अब आप मुझे बताएँ क्या हम हल्दी एक भोजनीय पदार्थ है? आप बोलेंगे सर वो भोजन थोड़ा ना है। एक काम करना, किसी से पूछना हल्दी की सब्जी बनती है, हल्दी को घिसकर पाउडर तो बनाते हैं, वो एक अलग चीज है, एंटीसेप्टिक होता है। हल्दी की सब्जी भी बनती है, हल्दी का अचार भी बनता है, भोजनीय पदार्थ है। अदरक भोजनीय पदार्थ है, हाँ है, उसके अंदर फूड स्टोर है, हाँ है। आलू फूड स्टोर है कि नहीं है? बिल्कुल है। तो जरा सोच समझकर मुझे बताएँ, सोच समझकर मुझे बताएँ, क्या तना भोजन स्टोर कर सकता है? हाँ जी बिल्कुल कर सकता है। तो क्या हम ये नहीं बोल सकते कि तना रूपांतरित हो गया? तना क्या हो गया भैया? रूपांतरित हो गया, तने में आ गए हैं रूपांतरण। खनिज, वाटर, फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेसिस पत्तियों में होता है पर उसके पदार्थों का संवहन भी करता है ना। पूरा नहीं लिखा था तूने तब बोली थी मैं। अरे भैया किससे बात चल रही है, ये क्या चल रहा है, ये चल क्या रहा है ये आपस में ही? हम्म, चलो, तो तने का रूपांतरण था बेटा। तने के रूपांतरण का मीनिंग आपको समझ में आ गया होगा कि तना जो है वो रूपांतरित हो रहा है, बदल रहा है कुछ और कार्य करने के लिए। अब हम यहां पर हाईलाइट करने वाले हैं जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं, कृपया करके अपनी बुक में हाईलाइट करते जाइएगा जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं तने के रूपांतरण। ठीक है, सबसे पहले आपने आलू, अदरक, हल्दी, जमीकंद, अरबी, जो ऐसे तने हैं जिनको हम क्या बोलते हैं, भूमिगत तने। अब आप बोलेंगे सर भूमिगत तने, अरे बाबू एक बात मुझे बताओ, आलू कहां होता है? जमीन के नीचे। अदरक कहां होती है? जमीन के नीचे। हल्दी कहां होती है? जमीन के नीचे। जमीकंद कहां होता है? जमीन के नीचे। अरबी कहां होती है? जमीन के नीचे। ये ऐसे तने हैं जो जमीन के नीचे। आप बोलेंगे सर तने जमीन के नीचे होते हैं? हां जी होते हैं। तने जो है ऊपर भी होते हैं, तने नीचे भी होते हैं और तने रेंगते भी हैं। तो तीन प्रकार के तने होते हैं। कौन कौन सा? एक होते हैं वायवीय तने जो जमीन के बाहर होते हैं, वायवीय, वायु में है, सीधे खड़े हैं। एक होते हैं भूमिगत जो जमीन के नीचे है, और एक वो जो तने जो तैरने रेंग रहे हैं, उन्हें हम बोलते हैं अर्धवायवीय। कुछ भाग जमीन के अंदर होता है, कुछ बाहर होता है।
ठीक है, तो ये सिंपल सी बात थी। तो ये जो उदाहरण मैंने लिखे हैं ये क्या लिखे हैं बेटा? आलू, अदरक, हल्दी, जमीकंद, अरबी, ये क्या है? भूमिगत तने हैं जो भोजन को क्या कर रहे हैं? स्टोर कर रहे हैं। सिंपल, सिंपल सा था, इतना सिंपल और कुछ नहीं हो सकता कि भैया ये तने का हमने पहला रूपांतरण देख लिया। ठीक है, याद रखना। अब दूसरा रूपांतरण देखेंगे। अब यहां पर जरा शब्द देखना, क्या? प्रतान। क्या शब्द आ रहा है? प्रतान। ठीक है, अब आप मुझे बताना, आप मुझे बताना, आप में से कितने बच्चों ने, ध्यान से सुनना, आप में से कितने बच्चों ने तरबूज देखे हैं? तरबूज या, या आपने खीरा, खरबूजा, तरबूज, ककड़ी ये देखे हैं? देखे? आप में से कईयों ने देखे होंगे, बिल्कुल देखे। सर अरबी क्या होती है? <laughs> अरबी बेटा सब्जी होती है। अब मैं कैसे बताऊं अरबी क्या होती है? अरबी सब्जी होती है, अरबी की सब्जी बनती है मेरे भाई। ठीक है, जब मैं बता रहा हूं तो थोड़ा सा सुनने की क्षमता भी रखें। सर प्रतान क्या होता है? मैंने बता दिया तेरे को प्रतान क्या होता है, दिव्या बता दिया मैंने, बताऊंगा ना, थोड़ा सा तसल्ली रख सकते हैं, सारी चीजें बताऊंगा ना, तो थोड़ा सा पेशेंस रखा करें बेटा। अरबी होती है सब्जी। जमीकंद जो होता है, याद रखना, ये एक ऐसा पेड़ है जिसका तना अर्धवायु, जिसका तना भूमिगत होता है, जिसमें भोजन संचित होता है। लेकिन इसका पुष्प याद रखना, इस पृथ्वी पर सबसे लंबा पुष्प होता है किसका? जमीकंद का। भूल मत जाइएगा, भूल मत जाना। जमीकंद जो होता है उसका पुष्प जो होता है सबसे लंबा होता है, यानी जितना मैं हूं ना, मेरे से भी लंबा होता है। कौन पुष्प? छह छह फीट का होता है। कौन पुष्प? किसका? जमीकंद का। आप बोलेंगे सर हमने तो पढ़ा था रेफ्लेशिया, हमने तो पढ़ा था रेफ्लेशिया कि सबसे बड़ा पुष्प होता है। मैंने बोला लंबा और बड़ा दो अलग अलग चीजें। लंबा किसका होता है? जमीकंद का। और रेफ्लेशिया का क्या होता है? बड़ा होता है। ठीक है, चलिए अब आगे चलते हैं। हटाइए भैया, ये नहीं मानने वाले हैं, इनमें से कुछ इतने ढीठ हैं जिनको मैं थक जाऊंगा बोल बोल के, लेकिन वो नहीं मानने वाले हैं। ठीक है, चलो जैसी आपकी मर्जी बेटा, कोई बात नहीं। आप जिनको नहीं पढ़ना है, मेरे को ऐसे बच्चों की, मैंने पहले भी बोला था, सख्त आवश्यकता नहीं है, कृपया करके मेरी क्लास में ना आया करें। साफ साफ शब्दों में बोल रहा हूं। जमीकंद बता दिया, हल्दी बता दी, हल्दी तो जानते हैं, अदरक जानते हैं, आलू जानते हैं, अरबी, अरबी की सब्जियां होती है, अरबी के पत्ते होते हैं, उन अरबी के पत्तों से सब्जियां बनती है। ठीक है, ये क्या होते हैं? भूमिगत तने होते हैं, भोजन को स्टोर करते हैं। अब बात आ रही है तने में प्रतान की। साहब ये प्रतान क्या है? मैंने अभी अभी आपसे पूछा क्या आपने घिया, खीरा, तरबूज ऐसी सब्जियां देखी हैं? आपने बोला हां सर देखी हैं। घिए की बात कर लेता हूं, घिए की। क्या घिए की सब्जी आपने, सब्जी नहीं बोल रहा, घिए के पेड़ देखे आप, खीरे के देखे? आप मुझे बताना सोच समझकर, क्या ऐसे पेड़ों में अगर ध्यान से सुनना, ये मान लेते हैं अगर एक तना है, ठीक है, कौन है बेटा, ये एक तना है, तो इस तने में जरा सोच समझकर मुझे बताएँ, यहां पर ये पर्व संधि है, समझना क्या ये पर्व संधि है, ठीक है। इस पर्व संधि पर एक कलिका थी, कौन सी कलिका थी याद करिए, अंतस्थ या कक्षीय कलिका थी। ये कक्षीय कलिका इस तरीके से कुछ संरचनाएं बनाती है। अब आप मुझे बताएं, आप में से कितने बच्चों ने ऐसी संरचना गोल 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 घूमी हुई देखी है? भिंडी में भी होती है। बताएं कितने बच्चों ने ऐसी संरचनाएं देखी हैं पेड़ों में, जल्दी से। हाँ जी, हम्म, जल्दी से बताएं, देखिए बेटा, इन्हीं को ही हम बोलते हैं प्रतान। इन्हीं को ही हम क्या बोलते हैं, प्रतान। इंग्लिश में बोलते हैं टेंड्रिल, अंग्रेजी में बोलते हैं टेंड्रिल, हिंदी में बोलते हैं प्रतान। क्या था प्रतान, क्या था टेंड्रिल, याद रखना। ऐसे तने जिनकी कक्षस्थ या अंतस्थ कलिकाएं जो हैं वो घूम जाती हैं। अब आप बोलेंगे सर क्यों घूम गई है, किस लिए घूम गई है, क्या फायदा होएगा घूमने से? हाँ, घीए की बेल, एक तरीके से कई बार बोलते हैं छोटी छोटी बेल सी निकल रही है, गोल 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 घूम गई है, ठीक है, इनको बोलते हैं प्रतान। अब साहब इन प्रतान का कार्य क्या है, सोचो, दिमाग लगाओ। एक तना जो बहुत वीक है, एक तना जो सीधा नहीं खड़ा हो रहा है, सर कद्दू के पेड़ में, हाँ जी भैया, अब देखो, अब याद आ गया ना, अब याद आ गया, हाँ जी। अब आप मुझे बताएं, एक ऐसा तना जो बहुत वीक है, सीधा नहीं खड़ा हो पा रहा, अगर उसको थोड़ा सा सहारा दे दिया जाए, सहारा मिल गया उसको, तो सहारे के चारों तरफ लिपट जाती हैं ये प्रतान और वो तना सीधा खड़ा हो सकता है। तो जरा सोच समझकर मुझे बताएं, इस तने का, इस तने से कुछ संरचना निकली, प्रतान, टेंड्रल, रूपांतरण था इस तने का, तने का एक कली का रूपांतरित होकर प्रतान बना रही है, और वो प्रतान इस तने को सहारा दे रहा है या नहीं दे रहा है, बस इतनी सी बात है, इतनी सी बात है यहां पर जो लिखी हुई है। और शायद आप देख भी सकते हैं, सुन भी सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। कक्षीय कली, अरे हम्म, कक्षीय कलिका से निकली, कौन निकली? प्रतान, ठीक है। और पौधे को ऊपर चढ़ने में सहायता करती हैं, जैसे कद्दू वर्गीय जो सब्जियाँ जो होती हैं, जो कद्दू वर्ग में रखी जाती हैं, घिया, खीरा, तरबूज, ये, ठीक है। चलें आगे, कोई कंफ्यूजन तो नहीं था? चलें आगे, अब आगे चलते हैं। अब आगे बात आ रही है अंगूर की पर्टिकुलरली। हाँ जी, करेले में भी होती है, बिल्कुल होती है मेरे भाई, बिल्कुल होती है, ठीक है। चलो जी, अब आगे चलते हैं। एक तीसरा रूपांतरण, कितने रूपांतरण हो गए हैं? दो। एक हमने देखा भोजन के रूप में, एक हमने देखा प्रतान के रूप में। अब तीसरा, क्या आपने पेड़ों में कांटे देखे हैं कि नहीं देखे हैं? बहुत सिंपल सा प्रश्न मैं आपसे पूछ रहा हूँ। आप में से कितने बच्चों ने कांटे देखे हैं पेड़ों में, तने में होते हैं कांटे या नहीं होते हैं? होते हैं कि नहीं होते हैं? आप बोलेंगे बिल्कुल होते हैं। अंगूर में होते हैं? हाँ होते हैं। गुलाब में होते हैं? हाँ होते हैं। बेर में होते हैं? हाँ होते हैं। कई सारे पेड़ों में आपने देखे होंगे। तो जरा सोच समझकर मुझे बताएँ, ये जो नोकीले, ये जो कांटे जो होते हैं, है ना, जैसे किसमें होते हैं, यहाँ पर उदाहरण दे रखा है बोगनविलिया, ठीक है, सिट्रस, ये क्या कर रहे हैं? सोचो, दिमाग लगाओ। हाँ, बेलपत्र में भी होते हैं, बिल्कुल होते हैं। क्या कर रहे हैं भाई? ये सिंपल सा प्रश्न मैं आपसे पूछ रहा हूँ, सामने मत देखो, मुझे देखो और आंसर बताओ। ये क्या कर रहे हैं कांटे, किस लिए मिल रहे हैं, क्या फायदा होगा इन कांटों से? आप मुझे बताएँ। आपने दो शब्द सुने होंगे, दो शब्द सीधे से बेटा, एक होता है शिकारी और एक होता है शिकार। एक होता है शिकारी और एक होता है शिकार। शिकार को हम बोलते हैं, आ, मतलब इसमें शिकार कौन कर रहा है ये समझ में आता है ना, मतलब शिकारी जो है वो शिकार करेगा किसका? शिकार का, है ना। अब आप मुझे बताएँ, अगर एक लायन यानी एक शेर हिरण को मार रहा है तो हिरण है शिकार और शेर है हमारा शिकारी। वो बोलेंगे ओ हो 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 सर, बड़ा तगड़ी चीज बता दी आपने। अब आप मुझे बताएँ, स्वपोषी जो होते हैं, स्वपोषी जो होते हैं उनके शिकारी कौन होते हैं? सोच समझकर आंसर दीजिएगा। जो स्वपोषी होते हैं उनके शिकारी कौन होते हैं?
पौधों को बचाते हैं। वेरी गुड बेटा, बहुत अच्छे। जो स्वपोषी होते हैं उनके शिकारी कौन होते हैं? वो जो पौधों को बचाते हैं। चलो ठीक है, पौधों को बचाते हैं, आप इसका आंसर वो दे रहे हो। अच्छा, कांटे के बारे में बता रहे हो, ओहो हो हो, ठीक है, मैं तो इसका प्रश्न पूछ रहा हूं भाई, जो स्वपोषी होते हैं उनके शिकारी कौन होते हैं? बस इतना सा, एनिमल्स होते हैं, है ना। अब आप मुझे बताएं, एनिमल्स भी दो प्रकार से, जंतु भी दो प्रकार से, एक शाकाहारी और एक मांसाहारी। एक शाकाहारी और एक मांसाहारी। अब आप मुझे बताएं पर्टिकुलरली कौन होंगे, शाकाहारी होंगे कि मांसाहारी होंगे? यहां पर शिकारी किसके? स्वपोषी के। शाकाहारी, खत्म। तो शाकाहारी जो हैं वो शिकारी हैं किसके? पेड़ों के। अब आप मुझे बताएं, गाय है, भैंस है, बकरी है, बैल है, ये सारे क्या हैं बेटा जी? ये शाकाहारी हैं। ये शिकार करते हैं किसका? पेड़ों का। एक तरीके से यही तो बोलेंगे, शिकार कर रहे हैं, खा रहे हैं उनको। बोलेंगे नहीं बोलेंगे? बिल्कुल बोलेंगे। तो अब आप मुझे बताएं, कोई भी शिकार अपने आप को बचाने के लिए किससे? शिकारी से कुछ ना कुछ अपने अंदर परिवर्तन लाता है कि नहीं लाता? लाता है ना। तो जरा सोचिए, इन पेड़ों ने अपने अंदर परिवर्तन लेकर आए या नहीं लेकर आए? इन पेड़ों की तनों पर कहीं ना कहीं जो कक्षीय कलिका थी वो बदल गई है किसमें? नुकीले कांटों में, जो उनको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, जो उनको बचा रहे हैं किससे भैया? किससे? अपने शिकार से। और शिकार कौन है? अपने शिकारी से। और शिकारी कौन है यहां पर? शाकाहारी। सर शाकाहारी सर्वहारी हैं तो बेटा अलग ही अलग ही लेवल पर चल रहा है बेटा। मैं मांस मच्छी भी खाता हूं और मैं सब्जियां भी खाता हूं, मैं हूं सर्वहारी, ओमनीवोरस। मैं सिर्फ और सिर्फ पेड़ पौधों से उत्पन्न भागों को खाता हूं, उत्पादों को खाता हूं, मैं हूं शाकाहारी। मैं सिर्फ मांस मच्छी खाता हूं, मैं हूं मांसाहारी। ठीक है, तो वो जो दोनों चीजों को खाते हैं वो है सर्वहारी। हाँ जी, शिकारी सर्वहारी हैं। तुम नहीं मानोगे भाई, बता दिया सर्वहारी क्या होते हैं, शाकाहारी क्या होते हैं, मांसाहारी क्या होते हैं। ठीक है, बस। सर मानव सर्वहारी होता है, हाँ, और कुछ? लेकिन सर हम बेर तो खाते हैं। यशराज तू बेर की, बेर के वो खाता है क्या? कांटे खाता है?
सर सभी ट्रीज में क्यों नहीं होते हैं? आप मुझे बताओ, एक सिंपल सी बात मैं आपसे प्रश्न पूछता हूं, एक सिंपल सा प्रश्न मैं आपसे पूछूँगा बेटा, जरा सोच समझकर मुझे बताना। एक आपका हिरण है, है ना, हिरण जो है अपने शिकार से बचने के लिए तेज भागने की कोशिश करता है। क्या सारे के सारे, सारे के सारे जो शिकार हैं वो तेज भागने की कोशिश करते हैं या रंग भी बदलते हैं? कुछ रंग बदलते हैं, कुछ तेज भागने की कोशिश करते हैं। तो अलग-अलग तरीके हैं अपने शिकारी से बचने के लिए। तो कुछ पेड़ ऐसे जो अपने शिकारियों से बचने के लिए क्या लेकर आए, अपने अंदर नुकीले कांटों का निर्माण किया। उन, वो किसका रूपांतरण था? तने का। बस बाबू, बस, इससे ज्यादा नहीं। आलतू फालतू ठीक है, समझ में आता है, लेकिन आलतू फालतू का भी कोई लेवल होता है कि सर हम बेर तो खाते हैं तो बेर के कांटे खाता है। हम्म, हाँ जी, यहां तक हो गया। कितने हो गए रूपांतरण? तीन रूपांतरण हो गए। चौथा रूपांतरण जल्दी से ध्यान से सुनिएगा बेटा, चौथा रूपांतरण है, फटाफट आखिरी रूपांतरण है, जल्दी से सुनिएगा। आप मुझे बताएँ, एक पेड़ है जो मरुस्थली क्षेत्र में उग रहा है, जल्दी से फटाफट, लास्ट लास्ट लास्ट, बस एक चीज, लास्ट एक चीज। एक पेड़ है जो एक ऐसे क्षेत्र में उग रहा है जो मरुस्थली है। मरुस्थली, मरुस्थली का मतलब समझ में आता है, जैसे राजस्थान, रेगिस्तान, मतलब राजस्थान में जो रेगिस्तानी इलाके हैं वहां पर उग रहे हैं। जैसे आपने देखा होगा कैक्टस का पेड़ होता है, कैक्टस होता है ना, कैक्टस, यूफोर्बिया, ओपंशिया, क्या बोलते हैं कैक्टस, मरुस्थली पादप, ठीक है, बबूल, नागफनी, वेरी गुड, क्या बात है। मैं एक सिंपल सा प्रश्न पूछूँगा बेटा जी, इन पेड़ों में पानी बहुत ज्यादा जाएगा कि बहुत कम जाएगा, कम मात्रा में जाएगा या बहुत ज्यादा जाएगा? जल्दी से आंसर दे दो। कम जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी जमीन में पानी की कमी है। अब आप मुझे बताएँ, जो पानी आएगा क्या हम उसे वाष्पोत्सर्जन के द्वारा निकाल देंगे क्या? वाष्पोत्सर्जन किससे होता है भैया? पत्तियों से होता है। क्या बोला हमने? वाष्पोत्सर्जन जो है वो किससे हो रहा है? वाष्पोत्सर्जन जो है वो किससे हो रहा है भैया? पत्तियों से हो रहा है।
ठीक है, अब आप मुझे बताएं, ये पत्तियां, ये तना, पानी है बहुत कम, है ना। अब आप मुझे बताएं, ऐसी कंडीशन में जो आया है पानी, थोड़ा बहुत आया, क्या उसको मैं निकाल दूं? निकाल दूं या स्टोर करके रखूंगा? सोचो सोचो क्या करना पड़ेगा। क्या यहां पर मुझे वाष्पोत्सर्जन को बढ़ाना पड़ेगा कि कम करना पड़ेगा? दिमाग लगाएं, जल्दी से फटाफट आंसर दें। वाष्पोत्सर्जन को कम करना पड़ेगा कि बढ़ाना पड़ेगा? सीधी सी बात है, वाष्पोत्सर्जन को क्या करना पड़ेगा? कम करना पड़ेगा। कैसे कम करूं भैया? वाष्पोत्सर्जन तो पत्तियों से होता है। पत्तियों में कुछ रंध्र होते हैं, कुछ छेद होते हैं, जिनको हम स्टोमेटा या रंध्र बोलते हैं। क्या करूं मैं, मैं क्या करूं, क्या करूं, मैं क्या करूं? मैं कुछ नहीं करूंगा, मैं इनकी पत्तियों को बदल दूंगा। किसमें? कांटों में। ये पत्तियां जो हैं बदल जाएंगी किसमें? कांटों में बदल जाएंगी। किसमें बदल गई है? कांटों में। इनको हम बोलते हैं कंटक। चलो जी, पत्तियां किसमें बदल गई? कांटों में। क्यों? क्योंकि वाष्पोत्सर्जन नहीं कराना या बिल्कुल खत्म कर देना है वाष्पोत्सर्जन। क्यों? क्योंकि थोड़ा बहुत पानी है। अब आप बोलेंगे ठीक है सर, समझ में आ गया, वाष्पोत्सर्जन नहीं होएगा, लेकिन सर आप ये भी तो पूछेंगे ना कि सर वाष्पोत्सर्जन नहीं होएगा लेकिन प्रकाश संश्लेषण तो कराना पड़ेगा। भाई पत्तियां जो हैं वो कांटों में बदल गई हैं, तो पत्तियों का काम कौन करेगा? हटाएं इसको अभी, जल्दी से हटाएं इसको, इसको अभी निकालें इस क्लास से, इस बच्चे को, ललित कुमार को, फटाक से। और ये आना नहीं चाहिए मेरी क्लास में अब। सर डांस करो, अभी बेटा तेरे को डांस कराता हूं मैं। हाँ जी, जल्दी से मुझे बताओ इन कांटों का कार्य क्या होगा? क्या होगा इन कांटों का कार्य? सीधा वाष्पोत्सर्जन को क्या करना? कम करना। लेकिन अब जरा सोचिए, ये कंटक ने अपना कार्य कर दिया, ये वाष्पोत्सर्जन को कम कर दिया, लेकिन पत्तियां तो खत्म हो गई भाई। अब, अब क्या करें भैया? पत्तियों का कार्य अब कौन करेगा? ये तना। ये तना जो है ये बदल जाएगा किसमें? पर्ण में। ये तना हो जाएगा हरा, और तना जब हरा हो जाएगा तो आप में से कई बच्चों ने देखा होगा कि तना हरा होता है किसमें? कैक्टस में, नागफनी में, ओपनशिया में। इनमें कैसा होता है? हरा होता है। करो ना भाई, कैसा होता है? हरा होता है। कौन? तना। तो it means, जरा सोचिए, क्या मैं बोल सकता हूं कि यह तना किसका कार्य कर रहा है? पर्ण का कार्य कर रहा है। क्यों? क्योंकि पर्ण जो है वो तो खत्म हो गई, वो तो कांटों में बदल गई है। तो ऐसे तने जो पर्ण का कार्य करते हैं उन्हें हम बोलते हैं पर्णाभ स्तंभ।
क्या नाम देते हैं ऐसे तनों को? हम क्या बोलते हैं? पर्णाभ स्तंभ, अंग्रेजी में बोलते हैं फाइलोक्लेड। क्या बोलते हैं? फाइलोक्लेड। बस इतनी सी बात थी। ऑनलाइन पढ़ रहे हो तो इसका मतलब ये नहीं कि कुछ भी लिखते रहोगे, समझ में आ गया? सर तने से भी वाष्पोत्सर्जन होएगा? यस, बहुत अच्छे दिव्या, वेल डन। अब जरा सोचिए, इस तने से वाष्पोत्सर्जन तो होएगा। अब आप बोलेंगे सर क्यों? अरे बाबू जरा सोचिए, ये तना अगर पत्ती का काम कर रहा है, it means पत्ती में वाष्प प्र-, प्रकाश संश्लेषण करने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड तो जाती है, अब यहां पर कैसे जाएगी? तो इसमें ना रंध्रों की जगह कुछ छोटे छोटे रंध्र होते हैं। पत्तियों में जो रंध्र मिलते थे उनकी संख्या ज्यादा होती थी, प-, यहां पर तने में जो रंध्र मिलते हैं उनका नाम होता है वात रंध्र, लेंटिसेल्स। ये वो हैं जिनसे गैसों का आदान प्रदान भी होएगा और वाष्पोत्सर्जन भी होएगा। लेकिन ध्यान से सुनना, पत्तियों में जो रंध्र होते हैं उनसे 90 टू 91% वाष्पोत्सर्जन होता है, जबकि वात रंध्र से लगभग लगभग 1 से 3% क्या होता है, वाष्पोत्सर्जन होता है। आप खुद सोच लीजिए, वाष्पोत्सर्जन तो होएगा, गैसों का आदान प्रदान तो होएगा क्योंकि पत्ती की तरह कार्य कर रहा है, लेकिन जिस तरीके से पत्ती में बहुत संख्या में स्टोमेटा होते थे, रंध्र होते थे, उससे थोड़े से कम होएंगे, जिससे वाष्पोत्सर्जन कम हो जाएगा और प्रकाश संश्लेषण भी हो जाएगा और पर्ण जो है, ये सॉरी तना जो है वो पर्ण का कार्य करने लग जाएगा। ऐसे तनों को हम बोलते हैं पर्णाभ स्तंभ, फाइलोक्लेड। बस यही था बेटा जी आज का लेक्चर। आपका कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं जल्दी से। सर एमोर्फोफेलस की हाइट भी तो 6 फीट होती है। प्रिंस बाबू एमोर्फोफेलस को ही हिंदी में जमीकंद बोलते हैं। एमोर्फोफेलस को ही हिंदी में जमीकंद बोलते हैं। ठीक है बाबू, ठीक आ गया, मिल गया आंसर। नीचे करिएगा, नीचे।
जड़ के किस भाग से जल का अवशोषण अधिक होता है? बेटा सीधी सी बात है, परिपक्वन क्षेत्र से होता है जहां पर मूल रोम होते हैं। ठीक है बेटा, कल याद से मैं रिजल्ट ले आऊंगा बस। हाँ जी, आप सभी को एक बार वापस से जो बाद में आए, हैप्पी ईद आप सभी को। सर पादप नियामक क्या होते हैं बेटा? पादप नियामक का मतलब पादपों के अंदर, देखो नियामक का मतलब नियंत्रण। सोचो मेरे अंदर मैं अगर लिख रहा हूं, बोल रहा हूं, चल रहा हूं, कौन नियंत्रित कर रहा है? मेरा तंत्रिका तंत्र कर रहा है ना। वहीं पादपों में तो तंत्रिका तंत्र होता नहीं है, तो पादपों में जो कार्य होते हैं उनको नियंत्रित कौन करेगा? पादपों में मिलने वाले हॉर्मोन्स। समझ में आया? तो पादपों में जो हॉर्मोन्स होते हैं उन्हीं को ही हम क्या बोलते हैं? पादप नियामक। सर रूपांतरण तीन प्रकार से होता है, कौन से तीन प्रकार से होता है भैया? ये तो मैंने तीन बताए हैं, तीन प्रकार थोड़ा ना होते हैं। हाँ जी बड़ा करें। सर आवृत बीजी पौधों में पुंकेसर है नर जनन अंग। पुंकेसर नाम नहीं सुना? नर जनन अंग होता है पुंकेसर। चलो जी, मिलेंगे बेटा जी कल इसी समय, आगे कंटिन्यू करेंगे इस तने को। Okay then, tata, bye bye, take care.